नमस्कार। MP PSC forest man 2021 जो अपना दिसंबर में होने वाला है, चार दिसंबर की डेट है उसकी। उसके लिए अपनी क्लासेस आज से स्टार्ट हो रही हैं। हालाँकि अभी डेट दिसंबर की दी गई है, जो भी पब्लिक डेट रहती है पीएससी की, हम लोगों को उसी के अकॉर्डिंग चलना होता है। हम अपनी तरफ से कोई अज्यूम करके नहीं चल सकते कि नहीं वो दिसंबर में नहीं होगा, बाद में खिसकेगा। ये सारी चीज़ें हवा हवाई हैं। जो गवर्नमेंट ऑथेंटिक डेट है आपको उसी के अकॉर्डिंग चलना होगा। तो उसके लिए अपनी आज से क्लास स्टार्ट हो जाएंगी। I mean एक अगस्त से प्रॉपर वे में रेगुलर क्लासेस आएंगी आपकी डेली बेसिस पर, जिससे आपका जो सिलेबस है वो विद इन टू मंथ कंप्लीट किया जा सके। आज जो ओरिएंटेशन बैच है इसमें हम लोग मेनली डिस्कस करेंगे कि ये जो 21 का पेपर है अपना फोर दिसंबर में, तो उसके लिए हम लोग कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी होनी चाहिए। और ये अपने लिए इम्पोर्टेंट इसलिए भी है कि क्योंकि अभी जो अपना मेन हुआ है 2020 वाला 24 जुलाई, इसमें स्टूडेंट की तरफ से भी कुछ फॉल्ट गलतियां हुई हैं, कुछ कोर्स करेक्शन जो हम लोगों ने किए हैं, हम लोगों को भी सुधरने की ज़रूरत है। फॉल्ट लाइन केवल आप ही की साइड से नहीं होती है, हमारी साइड से भी होती है। कुछ कोर्स में क्योंकि कुछ एरिया है क्वेश्चन के जिन्हें हम लोगों ने कवर नहीं किया, तो क्या ऐसे एरिया है जिन्हें हमें और कवर बेटर करने की ज़रूरत है जिससे हम लोग 21 की जो मैन है उसे प्रॉपर वे में टारगेट कर सकें, यानी कि क्लासेस को कोर्स करेक्शन की ज़रूरत है। तो उस उन मुद्दों पर डिस्कस करेंगे। जो स्टूडेंट के साइड से जो गलतियां हुई हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। ये भी देखेंगे कि अपने कोर्स का लेवल या जो कंपटीशन का लेवल है वो क्या रहेगा, पिछली बार क्या रह चुके हैं पिछले साल के। मैं मैं आपको कोई कट ऑफ वगैरह नहीं बनाने बताने वाला हूँ इसमें। दूसरा कि क्या अगर आप क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, देखो मैं फिर बोल रहा हूँ, क्लासेस ज्वाइन करना नेसेसरी नहीं है, आप बाय सेल्फ इनफ प्रिपेयर कर सकते हैं। बहुत कुछ ऑनलाइन ऑफलाइन अवेलेबल रहता है, आप लोग पहले से समझते हैं इन चीज़ों को, तो आप अपने एंड पे कर सकते हैं उसे। बस ये है कि जो क्लासेस हैं जो आप अपने एंड पे टेन मंथ ट्वेल्व मंथ में जो आपका अपना कवर करोगे, क्लासेस उसे टू मंथ में वन मंथ में कवर करवा देते हैं। सेकंड थिंग, आप उसे पढ़ोगे समझोगे तब कहीं आप दुनिया भर की एनालिसिस करके आपको एक लेवल कवर करने में आपको टाइम लगता है। क्लासेस में क्या है कि हम लोग वही खाली बैठे होते हैं, पिछले 12-15 साल से जो लोग हम हम लोगों का जो पर्सनल एक्सपीरियंस गेन होता है, पेपर को जो एनालाइज करते हैं, मीन्स एक टाइप से हम लोग आपको पका पकाया पकड़ा देते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है, आप उसके हिसाब से फॉलो करके चल सकते हैं। तो क्लासेस ज्वाइन करने ना ज्वाइन करने का ये मुद्दा रहा बेसिकली। सेकंड थिंग, जो बैकग्राउंड में चैट सपोर्ट रहता है वो एक मेन कंपोनेंट है। चैट सपोर्ट, आपको कहीं कंफ्यूजन हो रहा है तो क्या हो रहा है, बस ये चीज़ें हैं, रिमेनिंग चीज़ें चलती रहेंगी। तो सबसे पहले तो अपना मुद्दा देख लेते हैं बेसिक के, ये जो अपना 21 का है, मैंने यहाँ 22 लिख रखा है क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं था, पिछली बार वाले में गलती से 21 लिखा था। लेकिन जो अपनी क्लासेस हैं वो है अपनी मेनली 2021 वाले मैन के लिए। 22 का मैन जो है उसके लिए भी मैं बोल सकता हूँ कि भाई पैसे दे देना, कोई दिक्कत नहीं, कर लो तुम लोग। लेकिन उसके पीछे इशू ये है, वैसे बेसिकली किया जा सकता है क्योंकि कोर्स का एक सैचुरेशन होता है लेवल, तो वो इस क्लास तक आते आते हो जाएगा। फिर भी 22 के लिए इशू ये रहेगा कि हो सकता है हम लोग जो टारगेट करना चाहते हैं कहीं फॉल्ट लाइन हो जाए, तो जब 21 का मेंस होगा तो फिर क्या कोर्स करेक्शन की रिक्वायरमेंट है, है या नहीं। अगर नहीं हुई तो 21 टू वाले इसी के हिसाब से चल सकते हैं, अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर हम लोग नया कोर्स लॉन्च करेंगे, अदरवाइज़ ज़रूरत मुझे लगता नहीं है उसकी। तो पहले समझ लेते हैं कि जो अपना पेपर होने वाला है मेन का, उसका पैटर्न क्या रहेगा। मेजोरिटी आप में से पैटर्न पहले से समझते हैं, लेकिन जो नए फर्स्ट टाइम देने वाले हैं उनके लिए है कि भाई जो अपना ट्वेंटी का ट्वेंटी का जो मैन हुआ था उससे पैटर्न थोड़ा चेंज हुआ है। पहले इन्होंने ऑनलाइन बोल दिया था, लेकिन अब ऑफलाइन करवाने लगे हैं एग्ज़ाम। सेकंड थिंग, आपका जो पेपर है दो की जगह एक सिंगल पेपर हो गया है। उस सिंगल पेपर को इन्होंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, खंड आ और खंड बा। खंड आ मेनली एम पी जी के है, पचास क्वेश्चन है, और खंड बा में टेन यूनिट्स हैं, दस यूनिट दी गई हैं और इसमें सौ क्वेश्चन है। दस यूनिट में चार यूनिट अपनी Forestry की है, एक पांचवी जनजाति ट्राइबोलॉजी बोल दो उसकी है, एक इन्वायरमेंट है और फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और मैथ रीजनिंग वाला पार्ट है। तो ऐसी दस यूनिट उसकी और पाँच इसकी है। तो डेढ़ सौ क्वेश्चन का टोटल अपना पेपर है और हर क्वेश्चन तीन मार्क का है, तो अपना टोटल कितना हुआ, साढ़े चार सौ मार्क का पेपर हुआ आपका, साढ़े चार सौ मार्क का, और नेगेटिव मार्किंग है। और इनके सेक्शनल कट ऑफ रखे गए हैं, मैंने तो मुझे भी याद नहीं है, शायद फोर्टी परसेंट किसी में है, तो फोर्टी परसेंट शायद इसका है सेक्शनल, और इसका मुझे याद नहीं है कि है या नहीं है। इसमें शायद फोर्टी परसेंट का सेक्शनल कट ऑफ है। नोटिफिकेशन में देख लेना, वहाँ पे बेटर आइडिया आ जाएगा आपको।
तो ये इस टाइप का पैटर्न है। सिंगल पेपर है, तीन घंटे का होता है। जो भी गेम होना है आपका वो तीन घंटे में हो जाता है। इनफ टाइम है इसके लिए, इस टाइप के पेपर्स के लिए। और ये आपकी डेट है जिस दिन बोल सकते हो कत्ल की सुबह, चार दिसंबर है। यहाँ पर आपका फिफ्टी मार्क का इंटरव्यू है, तो टोटल है फाइव परसेंट। आपको जो कुछ भी करना है वो इस मैन में ही करना होता है, क्योंकि इंटरव्यू है आपके टोटल का दस परसेंट का। ये दस परसेंट में कुछ तीर नहीं मार लेते हैं हम लोग। अगर सपोज़ मैंने बहुत अच्छा तगड़ा इंटरव्यू दे दिया तो मुझे मिलेंगे थर्टी फाइव मार्क्स। ऐसा इसलिए क्योंकि फोर्टी फोर्टी फाइव भी दिए जा सकते हैं, लेकिन अगर फोर्टी फाइव दिए जा रहे हैं, मुझे एमपी का तो एग्जैक्टली अनुभव नहीं है, लेकिन उत्तराखंड में क्योंकि टीचर वगैरह जाते थे तो वहाँ पर यह है कि अगर किसी को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नंबर दे रहे हैं तो फिर उन्हें मेंशन करना होता था कि वो क्यों दे रहे हैं। तो लिखना किसी को पसंद नहीं है, तो कोई मजबूर ही कर दे तो एक अलग बात है, अदरवाइज वो देते ही नहीं है। उनने पहले डिसाइड कर दिया कि चालीस मार्क दे रहे हैं फिफ्टी में से, तो मुझे लिखना पड़ेगा, तो थर्टी फाइव थर्टी सिक्स पे निपटा देते हैं। अगर आपका इंटरव्यू बहुत घटिया गया तो वो आपको लगभग अट्ठारह या बीस मार्क दे देंगे। इससे नीचे भी कम कम दे रहे हैं तो फिर फिर उन्हें वही लिखने का है कि भाई क्यों कम दे रहे हैं, कुछ तो रीज़न होगा, तो क्या रीज़न लिखें, छोड़ दो। तो इसलिए क्योंकि उसमें यही है ना कि एक बार ऑथेंटिक हो जाता है, कल भाई कोई खिसक गया, उसने हाई कोर्ट में चला गया, फिर मंगा, तो ये कौन सिर दर्द ले, तो एवरेज में रखते हैं वो। <clears throat> मतलब कुल मिला के आपकी रेंज जो है वो पंद्रह मार्क्स की है। ये पंद्रह मार्क्स अगर आप बॉर्डर पे हो तो ये डिसाइड कर सकते हैं कि आपका होगा या नहीं होगा, क्योंकि आपके सपोज आपके बीस हैं और सामने वाले के पैंतीस है, तभी ये पंद्रह रोल प्ले करेंगे। अदरवाइज अगर पच्चीस तीस पच्चीस तीस आ रहे हैं तो जो डिफरेंस है वो पाँच पाँच मार्क चार चार मार्क्स का डिफरेंस रहता है। तो इंटरव्यू जो है वो एक लेवल से ज़्यादा रोल प्ले नहीं कर पाता है। जो कुछ मारकाट आपको मचानी है, खून खराबा मचाना है, वो मैन में मचाना है। ये तो चीज़ समझ में आ रही होगी आपको। सेकंड थिंग है अपना सिलेबस, जो एम पी जी के का है, ये भाई सिलेबस है उसे। इसमें मैं केवल यही बोलूँगा कि भाई ये जो एग्ज़ाम है ये कोई एकेडमिक एग्ज़ाम नहीं है कि ये एक यूनिट है, इसके लिए आपने 20-25 पेज का कोई मटेरियल पढ़ लिया, आप कुछ ना कुछ तो लिख ही लोगे, मार्क्स कुछ आ जाएंगे, डिग्री कंप्लीट हो जाएगी, ख़त्म काम, और सो जाओ। ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम उस टाइप के नहीं होते हैं।
इसमें सीधी सी बात है, आप ना सही तो कोई और सही। ये इस तरीके पे चलते हैं कि एमपीपीएससी ने एक एग्ज़ाम कंडक्ट कराया, वो भले ही पिछले साल के आए हुए क्वेश्चन कॉपी करके पेस्ट कर दें, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता भाई, फ़र्क पड़ता है आप लोगों को। जो उसमें से हाईएस्ट करेगा वो टॉप के टेन, फिफ्टी, सिक्सटी जो भी सीटें हैं वो टॉप के लोगों को उठा के वो ले जाएँगे। आप फिर अगली साइकिल में आइए। तो ये आपको डिसाइड करना है कि जो टॉप की लिस्ट है आप उसमें आना चाहते हैं या नहीं आना चाहते हैं। और अगर आप आना चाहते हैं उसमें, तो जो आने की प्रक्रिया है, प्रोसेस है, वो ऐसे नहीं होती है कि आपने एम पी जी के है बोला, मैंने सपोज एक है कोई, just example Tata McGraw Hills की कोई बुक है, मैंने ये एम पी जी के की बुक पढ़ ली है, बस मेरा काम हो गया, ये पढ़ लिया, मेरा एम पी जी के हो गया, मैं कुछ और देखूंगा। तो भाई इनने ठेकेदारी नहीं ली है आपके सिलेक्शन की। वो जो पब्लिशर है वो उसने अपने हिसाब से जो समझ में आया उसने लिख दिया, वो रेगुलर अपडेट नहीं करेगा। जितना क्लासेस अपडेट करती हैं कंटेंट को, उतना ये बुक पब्लिश पब्लिकेशन में नहीं हो पाते हैं। तो आप अपना फ्यूचर एक बुक पे मत टिका के रखिए भाई। आप फॉर एग्जांपल इकोनॉमिक कॉस्ट अगर आपने पढ़ा होगा, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, अगर आप ए सी एफ बन रहे हैं और आपकी सैलरी बेसिक पे जो है वो फोर्टी फाइव थाउजेंड है, एक साल खिसक जाते हैं तो आपको पाँच छः लाख का चूना लग गया। तो आप इस पे मत रखिए, यहाँ पर ये लॉस हो जाता है। इस बार भी जो मेंस है उसमें स्टूडेंट के साथ जो है दो इशू हैं। फर्स्ट थिंग, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि भाई ये ट्वेंटी वन वाले ये गलतियाँ मूर्खता ना करें। आपके पास अभी फोर मंथ का टाइम है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, चार दिसंबर को है। ये दो मंथ आपको पूरा फिनिश कर देना है चीज़ों को, एटलीस्ट एक बार प्रिपेयर करके एक बार रिवाइज कर देना है, और इसमें कम से कम थ्री से फोर टाइम रिवीजन हो जाना चाहिए। आप जो भी पढ़ रहे हो आप ऐसा करके चलिए जैसा हम लोग भी करते थे। आपका जो चैप्टर होता है उस पर हम लोग यहाँ पर पांच गोले बना देते थे टॉप पे। जिस दिन वो पहला चैप्टर रिफर कंप्लीट होता था पढ़ के, उस दिन उसे काट के वहाँ डेट लिख दी जाती थी। जब कंप्लीट हो जाता था, जब रिवीजन आता था, तो फिर हम लोग रिवीजन में जब वो उस चैप्टर को कंप्लीट करते थे उसकी डेट लिखते थे। पर्पज़ ये था कि कम से कम ये चार बार रिवीजन हो जाना चाहिए, या आप जो फर्स्ट रीडिंग है उसे भी कंसीडर करके चल रहे हैं तो पांच गोले बनाइए चैप्टर के ऊपर।
ये इंश्योर हो सके कि आप कम से कम पाँच बार रिवीजन कर लें, वही आपको इंश्योर करेगा कि आप वो टॉप की लिस्ट में हैं। अगर आप इस टाइप से टाइम पास कर रहे हैं कि दो बार पढ़ लिया बहुत है, तो भाई ये आप अपनी लाइफ के साथ मजाक कर रहे हैं। ये एग्ज़ाम वैसे नहीं है। एमपीपीएससी का सिंपल सा फार्मूला है, जो टॉप में आएगा वो उसे लेके चले जाएँगे। तो पहला तो इशू ये है कि आप जो भी रेफरेंस है, मैं आपसे ये नहीं बोल रहा हूँ कि एक्साइटेड हो जाओ, आप मार्केट में जाओ और चार पाँच एम पी जी के की बुक्स लेके आ जाओ। जो भी स्टैंडर्ड हो, मुझे भी ज़्यादा आइडिया नहीं है उसका, आप एक या दो बुक आप लेके आइए और उन्हें प्रॉपर वे में पढ़िए। कुछ छोड़ना नहीं होता है कि ये टॉपिक नहीं है एम पी जी के में हम नहीं पढ़ेंगे। ये जो सिलेबस है उसे कोई फॉलो करता नहीं है ऑब्जेक्टिव में। मेंस एग्जाम में नहीं फॉलो करते हैं, प्रीलिम में ध्यान कौन देता है, सिलेबस आपका ऐसा पड़ा रहता है। <clears throat> तो ये मुद्दा रहा। सेकंड एक और है जो इस बार वैसे कई बार बोला जा चुका है स्टूडेंट्स को, लेकिन फिर भी ध्यान नहीं रहता। उन्होंने सपोज Forestry की क्लास ज्वाइन कर ली है, अदर की वो सेल्फ प्रिपेयर कर रहे हैं। Forestry में उन्हें इतना मज़ा आ जाता है, इतना इंटरेस्ट लेते हैं कि जैसे सुबह शाम बस Forestry के गाने गा रहे हैं, गुनगुना रहे हैं। भाई अदर भी है, Forestry में पीएचडी हो जाती है लेकिन अदर पे लंका लग जाती है। तो आप किसी एक एरिया में बहुत ज़्यादा टाइम डिवोशन नहीं देंगे, सभी को बराबर देंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं तो इधर सिंपल क्वेश्चन आ रहा है वो भी नहीं बन रहा है, इधर टिपिकल आ गया जो कवर नहीं हो पा रहा है, लंका लग जाती है वहाँ पर। तो एम पी जी के है, इसके मुद्दे को आप अपने एंड पे कर लेंगे। दूसरा इसका जो बी सेक्शन है उसमें मैंने आपको बता दिया था कि टेन यूनिट्स है, इसमें Forestry की ये कोई स्टार्टिंग की फोर यूनिट है, एक ट्राइबोलॉजी है और इसमें इन्वायरमेंट है, physics, chemistry, biology, math, reasoning. तो ऐसी टेन यूनिट्स के सिलेबस में है। इस साल के जो बैच है इसमें हम लोग पाँच यूनिट तो ये कवर करने वाले हैं, प्लस इसमें इन्वायरमेंट वाला जो सेक्शन है उसे कवर कवर करेंगे। बीसीबी इसलिए कवर नहीं कर रहे हैं क्योंकि भाई हमको लगता है टाइम, एक प्रॉपर टीचर और मेन मुद्दा है कि आपको कहीं से कॉपी पेस्ट करके नहीं दिया जा सकता, उसको प्रॉपर फॉर्मेट में ले आने में एनालाइज करना, समझना, उसमें टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। कितना भी एटलीस्ट हो सिक्स मंथ कंज्यूम कर जाती है वो। चार लोग बिठा लोगे तब भी वो दो तीन मंथ खा जाएगी। तो ये टाइम कंज्यूमिंग है, अभी हमारे एंड पे फाइनल नहीं हुई है। अगर आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन होता है तो there is possibility के पॉसिबल है कि हम लोग इसे करें।
लेकिन मेरे एंड पे आप नहीं बैठ सकते, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि आप जो नीट का रिसोर्सेस है, मैं केवल इस बेस पे बोल रहा हूँ कि अभी आपके पास फोर मंथ का टाइम है, आप कुछ हद तक कर सकते हैं। केवल आप N C R T based नहीं बैठे रहेंगे। हो सकता है मैं गलत हूँ, आप इस साल का जो ट्वेंटी वाला पेपर है उसे प्रॉपर वे में समझिए, क्योंकि यहाँ पर भी इस नीट के सिलेबस के साथ भी इशू है। जैसे मैंने मेडिकल की प्रिपरेशन की थी, पीएमटी की, तो मुझे ये मालूम है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में कितना डिटेल तक मुझे जाना है। तो जब मैंने 2018 का मैन दिया था तो बंसल क्लासेस की जो सीट्स थी वो मिल जाती हैं इजीली, ऑनलाइन भी मिल जाती हैं, या फिर अगर आप इंदौर में हैं तो मेरे टाइम पे इंदौर में जो महाराज वाड़ा है वहाँ पर संडे को मॉर्निंग के टाइम पे एक हाट संडे हाट टाइप की लगती थी, तो वहाँ पर वो सीट्स मिल जाती थी। तो मैंने वहाँ से एक बार गया था इंदौर, तो वो कलेक्ट करके ले आया था। तो मैंने तो वो सीट एक साइड पे बैठा सुबह और दस दिन में ये पूरा ख़त्म हो गया था। अब ये ख़त्म क्यों हो गया? क्योंकि मुझे पहले से पता है कि क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है। अगर आप नए हो तो आपके लिए थोड़ा दिक्कतें बढ़ जाती हैं। तो आप ट्राई करिए कि आपके साथ में कोई ऐसा है पर्सन है जिसने मेडिकल, इंजीनियरिंग, हमारे टाइम पे पीएमटी, पीईटी उसकी क्लास होती थी, ए I triple E, I I T उनके एग्ज़ाम होते थे, तो क्या किसी ने प्रिपरेशन की है? अगर उसने की है तो वो हेल्प कर सकता है। आप दोनों लोग मिक्स कर बैठ सकते हैं, मेडिकल वाला, इंजीनियरिंग वाला, दोनों लोग एक दूसरे को हेल्प कर सकते हैं। तो उस लेवल पे आप इसे अपने एंड पे देख लेंगे। बेटर है आप पिछले साल के पेपर एनालाइज करिए, उसके बेसिस पे जाएं। मैं वही बोलूँगा, जितना डिटेल आप कर सकते हो उतना करिए, लेकिन डिटेल इस हिसाब से हो कि वो विद इन टू मंथ ख़त्म हो जाए। ऐसा ना हो कि डिटेल इतनी कर ली कि वो सिलेबस एग्ज़ाम आ गया तब तक आपकी फर्स्ट रीडिंग कंप्लीट हो रही, इतना भी डिटेल नहीं जाना है। तो इसे आप अपने एंड पे देख लेंगे। रिमेनिंग Forestry वाला पार्ट जो है उसे अपन लोग देख लेते हैं। ये अपनी फोर यूनिट है। अब क्लासेस में कैसे पढ़ाया जाएगा, क्या पढ़ाया जाएगा, क्या फीस स्ट्रक्चर रहेगी, ये तो सब बाद के मुद्दे हैं। पहले जो अपना बैच हो चुका है बीस वाला, उसमें जो हरिशंकर परसाई जी की एक शायद कहानी है या कविता है, कुछ उथले कुछ गहरे, तो वैसे ही है कि इसमें हम लोग ये समझेंगे कि अपनी लुटिया डूबी कहाँ कहाँ है। तो अपना जो सिलेबस है इसमें टोटल क्वेश्चन जो अगर बोला जाए कि Forestry से कितने आए, मैंने देखो ट्राइबोलॉजी के क्वेश्चन ऐड नहीं कर रहा हूँ इसमें, इन्वायरमेंट वाला जो सेक्शन है उसे ऐड नहीं कर रहा हूँ।
फिर भी Forestry से मेरे अकॉर्डिंग अबाउट अपने 49 क्वेश्चन आए हैं। अब ये 49 मैं कैसे जोड़ रहा हूँ, पहले इस मुद्दे को बता दूँ। क्या होता है कि जैसे कोई नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, आप उसे इन्वायरमेंट में भी कवर कर सकते हैं। Forestry में क्योंकि वो national park wild life sanctuary actually आपका एक लास्ट में चैप्टर है वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी। हालाँकि सिलेबस में केवल एक छोटा सा टॉपिक है सेंसस, जनगणना, केवल वो है। तो इस हिसाब से आप national park wild life sanctuary वाला टॉपिक है उसे आप इन्वायरमेंट में डाल सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि भाई इन्वायरमेंट में डाल के मैं अपनी जान नहीं बचा सकता। अगर आपको प्रॉपर वे में लेके जाना है कि हाँ हमें कहाँ पहुँचना है, तो वो चीज़ें मुझे अपने एंड पे ही कवर करवानी पड़ेंगी। तो national park wild life sanctuary जिन्हें पिछली बार क्लास में नहीं कवर करवाया था, उन्हें इस बार देखने वाले हैं हम लोग। <clears throat> दूसरा, इसके अलावा कुछ पार्ट है ट्राइबोलॉजी के, जैसे ट्राइबल इकोनॉमी है, वो आप ट्राइब्स में पढ़ते हैं, ट्राइबोलॉजी में पढ़ते हैं। तो ट्राइबल इकोनॉमी से जुड़ी हुई जो स्कीम्स हैं उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है, तो उसे भी हम लोगों ने यहाँ ऐड कर लिया है, तब ये कहीं 49 हुए हैं। अदरवाइज आप मान सकते हैं कि फोर्टी, 42 के आसपास क्वेश्चन है जो अपनी Forestry से आए हैं। तो अच्छा है, 4 यूनिट है, 42 क्वेश्चन आ रहे हैं, तो मोर देन इनफ है। और हाँ, मैं शायद इसे 40 मान के चलिए आप। इसमें कुछ और क्वेश्चन है, जैसे कि आपसे पूछा गया कि साउथ वेस्ट मानसून है वो एमपी से कब रिट्रीट होता है। अब क्योंकि मानसून कब आता है वो क्लाइमेटिक फैक्टर में पढ़ाया है आपको, तो फिर मैं मान के चलूँगा कि भाई ये भी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मुझे थोड़ा इस मुद्दे पे और डिस्कस करना चाहिए था। तो ऐसे मैंने 49 क्वेश्चन मान के कंसीडर करके चलता हूँ। अगर आप ये बकाया की चीज़ों को अदर सब्जेक्ट को डेडिकेट कर देते हैं तो फिर Forestry में आपके 40 क्वेश्चन आ गए, और ये जो 40 क्वेश्चन है अपनी 4 यूनिट है, यानी कि एवरेज अपना सही पहुँच गया। अब अपना एक एक करके जो अपनी यूनिट है उसे देख लेते हैं। जो अपनी पहली यूनिट है उसमें अपने 5 सब्जेक्ट आते हैं। एक है जनरल Forestry जो नॉर्मल जनरल होता है, फिर है सिल्वीकल्चर, मैंग्रोव्स और सिल्वीकल्चर सिस्टम, इन्हें आपको पढ़ाया गया था, सिलेबस में नहीं थे, और एक है ट्री स्पीसीज। तो इस टाइप से अपने 5 सब्जेक्ट बनते हैं जिन्हें हम लोगों ने पढ़ा था। अब ये देखते हैं कि इन 5 से आया क्या है। पहला है अपना जनरल Forestry। जनरल Forestry में क्वेश्चन क्या क्या आए हैं। एक पूछा गया था कि जो आई सी एफ आर ई है वो उसको ऑटोनॉमी या ऑटोनॉमस कब बनी।
हम लोगों ने ये पढ़ लिया था कि आई सी एफ आर ई कब बना, ये 1986 में स्टेबलाइज हुआ था, लेकिन ये उम्मीद नहीं थी कि ये ऑटोनॉमी पूछेंगे। मुझे तो कई बार ऐसा लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि किसी ने नोट्स जीरोक्स पहुंचा दी हो उन्हें, उन्हें तो वो रख के बैठे हो कि नहीं ये, ये पढ़ा रखा है, ये तो नहीं पूछूंगा, बकायदा कुछ भी पूछ लूँगा। ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एकेडमिक्स में कई बार ये होता है ऐसा। तो इसे हम लोगों ने कवर नहीं किया था। यहाँ पर अपनी फॉल्ट लाइन बोल सकते हो या ये कब ऑटोनॉमस बनी, इतनी डिटेल में नहीं गए थे। लेकिन इसका मतलब ये भी है कि इस एरिया में अपन को और थोड़ा डिटेल एक्सप्लोर करना पड़ेगा। दूसरा था forest and tree cover of India as per Indian state of forest report 21। देखो मैंने आपसे दोनों ही बोला था कि आपको नाइन जो है अपनी 19 की रिपोर्ट और ये 21 की रिपोर्ट दोनों ही याद रखनी है और दोनों से ही क्वेश्चन आए हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा था टोटल फॉरेस्ट और ट्री कवर, इन दोनों का कंबाइंड, ये कुछ है 21 पॉइंट कुछ है, सपोज याद नहीं है मुझे, ये भी 2.4 के आसपास है, तो इनका कंबाइंड जो है वो 24 के आसपास बन जाता है। इस टाइप का क्वेश्चन इनको कंबाइंड करके ऑब्जेक्टिव में 10 से ऊपर बार पूछा जा चुका है, तो ये नया कुछ था नहीं इसमें। ऑब्जेक्टिव लगाए हैं जिन लोगों ने अपने जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उसमें ये इजीली है। नेक्स्ट जनरल Forestry में आया Madhya Pradesh forest development corporation was stabilise in the year. यहाँ पर एक पॉइंट आपको समझने की ज़रूरत है कि जब आप किसी स्टेट पीएससी की प्रिपरेशन करते हैं, स्पेशली Forest Service के लिए, मैं इसे ऐसे मान के चल रहा हूँ कि आप छत्तीसगढ़ से हैं, राजस्थान से, किसी अदर स्टेट से हैं, तो आप ये देखिए कि आपके यहाँ का जो Forest Department है उसकी स्ट्रक्चर क्या है। फॉर एग्जांपल जैसे एमपी में Forest Department है वो उसमें 12 या 14, 14 15 डिवीज़न में बटा हुआ है। जस्ट एग्जांपल, मुझे भी याद नहीं है कितने डिवीज़न है, 14 डिवीज़न में बटा है, 17 डिवीज़न में बटा है। अब ये क्वेश्चन नहीं पूछा, इसका मतलब ये नहीं है कि इम्पोर्टेंट नहीं है, आपको वो पढ़ना पड़ेगा भाई। तो उससे रिलेटेड जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि एक तो Forest Department है, Forest Department MP का कब बना, उसका टॉप लीडरशिप में कौन है, प्रेजेंट में फॉरेस्ट मिनिस्टर कौन है। आपसे कोई पीसीसीएफ के बारे में नहीं पूछेगा कि प्रेजेंट में पीसीसीएफ कौन है, बट फॉरेस्ट मिनिस्टर के बारे में पूछा जा सकता है कि प्रेजेंट में फॉरेस्ट मिनिस्टर कौन है, Forest Department कब बना, Forest Department की स्ट्रक्चर, और Forest Department के साथ Forestry से रिलेटेड कुछ और ऑर्गेनाइजेशन भी होते हैं। जैसे एक है ये Forest Development Corporation, ये वैसे इम्पोर्टेंट आपके लिए इसलिए भी है और इस बार तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा भाई। ये Forest Development Corporation ही है जिसके थ्रू आपको प्रोजेक्ट, जो परियोजना अधिकारी जो है, परियोजना वन क्षेत्र अधिकारी जो है अपना project R F O range forest officer जो प्रोजेक्ट वाला है इनका, वो इसी की तो पोस्ट है भाई। तो ये का कब बना, कहाँ पर है, कौन क्या चल रहा है, करता क्या है, वो तो कम से कम पता होना चाहिए। सेकंड, स्टेट में जो प्लांटेशन के लिए बॉडी होती है स्टेट में, और अगर Forestry से कोई रिलेटेड बॉडी है, फॉरेस्ट डेवलपमेंट है, माइनर फॉरेस्ट की बॉडी है, हम लोगों ने माइनर फॉरेस्ट वाली तो पढ़ी थी लेकिन इसे नहीं पढ़ पाए, क्योंकि होता क्या है कि उतना एक लेवल से ज़्यादा हम लोग भी एक्सप्लोर नहीं कर पाते हैं। ये गलतियाँ थी हमारी साइड से जिन्हें हम लोग इस साल सही कर रहे हैं, करेक्ट करेंगे। तो आप में से ही चार लोगों को हायर किया गया है, तो वो इसी काम को कर रहा है एक्सप्लोर करने में कि भाई हमारी साइड से जो फॉल्ट लाइन है उन्हें हम लोग कोर्स करेक्शन कर सकें। ये 75 में है, पता है आपको। तो ये क्वेश्चन हम लोगों ने कवर नहीं किया था। The percentage of total geographical area to notify forest area, अरे सिंपल सा क्वेश्चन है, कॉमन सा क्वेश्चन है, कवर कर चुके थे अपन। ये है मध्य प्रदेश में मैक्सिमम एरिया किस फॉरेस्ट के अंदर होता है। भाई नोट्स उठा लेना, उसका जो फर्स्ट चैप्टर है जनरल Forestry, उसमें सीधा सीधा लिख रखा है ड्राई टी की कुछ शायद चौबीस परसेंट है कुछ, वो टेबल बन रखी है उसमें, देख लेना, ये पूरा लिख रखा है वहाँ। ये अपन पहले कवर कर चुके थे। अब यहाँ I S F R दो हज़ार उन्नीस पूछ रखा था यहाँ, तो उन्नीस इक्कीस में कोई फ़र्क था नहीं इसमें, सेम ही रहा क्वेश्चन अपना। तो ये दोनों क्वेश्चन अपने कवर थे। Contribution of Forestry in the year of, ये एमपी की जीडीपी में Forestry का क्या है, इससे जीडीपी से रिलेटेड क्वेश्चन अपन ऑब्जेक्टिव में कर चुके थे। बट होता क्या है कि वहाँ नेशनल जीडीपी का था, मेरी तरफ से फॉल्ट लाइन है कि जब नेशनल है तो आपको अपने स्टेट का पढ़ना चाहिए, लेकिन सीधी सी बात है जब तक मैं नहीं बोलूँगा तो आपको देवा स्वप्न नहीं आ रहा है कि मैं स्टेट का ढूंढूं। सेकंड, ये एक दो परसेंट जो है आप बेसिक याद रखो, कोई भी स्टेट हो इंडिया में ये कुछ 1.2 परसेंट के आसपास कुछ ऐसा है जीडीपी में परसेंटेज इसका फॉरेस्ट सेक्टर का कंट्रीब्यूशन। नॉर्मली जो स्टेट है उनमें अंडर टू परसेंट रहता है, या आप अंडर किसी में 2.1, किसी में 2.2, राजस्थान जैसे में 2 से थोड़ा नीचे आ जाएगा, उत्तराखंड वगैरह है, हिमाचल है तो इनमें 2 परसेंट से ऊपर 3 के आसपास, 3.5 के आसपास जाएगा। लेकिन ये बकाये का ऑप्शन है उससे इजीली कट हो जाता है ये, लेकिन कुल मिला के बहने वाली बात नहीं है, इसे अपन ने कवर नहीं किया। आपको जब तक एग्जैक्ट नहीं बोलेंगे तब तक उसका मतलब अपन ने कवर नहीं किया उसे। नेक्स्ट है which state, अरे कवर कर चुके हैं इसे, नोट्स में सीधा लिख रखा है।
फिर यहाँ पर है Amrita Devi Bishnoi sacrifice for her life. ये भाई क्वेश्चन ऐसा है, मुझे इसमें दो क्वेश्चन ऐसे लगे जिससे राजस्थान का ईसीएफ हुआ वहाँ से उठाया हूँ। ये अमृता देवी, इनके जो गांव का नाम है खैरजी खैरलांजी, ऐसा कुछ नाम है उसका। ये राजस्थान जो ईसीएफ का पेपर हुआ था उसके शायद Forestry के पेपर में या इन्वायरमेंट का पेपर था, उसमें ये पूछा जा चुका था इनके गांव का नाम। ये जो थी वो खिजड़ी के पेड़ से ही चिपकी थी जिसे काटा गया था 1700 के आसपास की, 1760-65 के आसपास की स्टोरी है इनकी। इनके सम्मान में जो इन्वायरमेंट का पुरस्कार दिया जाता है, अमृता देवी वो पर्यावरण पुरस्कार के नाम से है, वो भी इन्हीं के नाम से है। तो ये वाला जो एरिया है वो अपन ने कवर नहीं किया है। मैं आपसे उम्मीद ये नहीं करता हूँ कि भाई तो मैं तो ये दिवा स्वप्न आ जाना चाहिए था कि ये अवार्ड है Forestry से लेके, तो वो अपन ने नहीं किया, मतलब नहीं किया। हालांकि एक इशू बोल सकते हैं कि Forestry से रिलेटेड जो पर्सनैलिटीज़ हैं, जैसे कि सुंदरलाल बहुगुणा चिपको मूवमेंट वाला मुद्दा है, अमृता देवी है, और भी दो तीन हैं, एपिको मूवमेंट वाले हैं। ये जो पर्सनैलिटीज़ है इनके दो तीन पेज का मटेरियल आपको पढ़ना पड़ेगा। हालांकि ये पर्सनैलिटीज़ पे पिछली बार आपके एग्ज़ाम से पहले काम हो गया था, लेकिन फिर वही है कि नए वालों को पढ़ा देंगे, कहाँ है पुराने को अपडेट दो, इतना हो नहीं पाता। कई बार क्या है कि ब्रेन तो बहुत फास्ट चलता है लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। गिर फॉरेस्ट कहाँ है? अब भाई ये ऐसा क्वेश्चन है जिसे कॉमन सा है, गिर गुजरात में है, national park wild life sanctuary में हम लोग पढ़ते हैं इसे, लेकिन भाई हमने इसे नहीं पढ़ा है आपको, लेकिन हालांकि कॉमन सा है। तो कुल मिला के ये वाला जो सेक्शन है अपना सिल्वीकल्चर का, उसमें सिक्स क्वेश्चन है, टोटल नाइन क्वेश्चन है। अब ये इसे कौन सा क्वेश्चन मानेगा भाई, इसे तो मैं भी क्वेश्चन भी नहीं मान रहा हूँ। तो टोटल सिक्स क्वेश्चन, मतलब टोटल नाइन क्वेश्चन है, इसमें सिक्स को हम लोगों ने कवर किया है और तीन को कवर नहीं किया है। ये जनरल Forestry वाले की बात कर रहा हूँ। इसमें कौन सा है, अमृता देवी वाला इशू है, जो कि एक टाइप से जो पर्सनैलिटीज है फॉरेस्ट और एनवायरनमेंट से रिलेटेड है उनका मुद्दा है। आप इन्हें एनवायरनमेंट में भी पढ़ते हो तो चाहे इसे आप एनवायरनमेंट सेक्शन में डाल लो, चाहे यहाँ Forestry में डाल लो। दूसरा आई सी एफ आर ई का इशू है, ये ऑटोनोमस का है, यानी कि हमें जो बॉडीज़ हैं उन पे ध्यान देना है। और फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, यानी कि जो अपनी बॉडीज़ है सेंटर की और स्टेट की जो फॉरेस्ट बॉडीज़ है उन पर थोड़ा एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है प्रॉपर वे में। तो यहाँ अपना भाई रिजल्ट ये रहा, अपना अचीवमेंट साठ परसेंट लिया, तैंतीस परसेंट में अपनी लुटिया डूबी है। सेकंड अपना है सिल्वीकल्चर। सिल्वीकल्चर से टोटल तीन क्वेश्चन आए हैं। आपको मैं हमेशा बोलता रहा हूँ सिल्वीकल्चर पढ़ो, सिल्वीकल्चर पढ़ो, यही सर्वसत्य है, इसी से क्वेश्चन आते हैं। दस क्वेश्चन आएंगे तो चार, तीन चार पाँच तो इसी से क्वेश्चन आ जाएंगे।
जो टेंडिंग ऑपरेशन है भाई, इसे तो पढ़ ही लो, इससे तो एक क्वेश्चन कंफर्म है आपका। भाई कुछ नहीं आया, तीन क्वेश्चन आए हैं इस पर, तो इस टाइप का है। तीन क्वेश्चन कौन से हैं? पहला है normal date of which withdrawal of south west monsoon. इसे आप जियोग्राफी का मान सकते हो, इन्वायरमेंट का मान सकते हो, जिसका मानना है उसका मानो, लेकिन यहाँ Forestry में इसलिए कंसीडर कर रहा हूँ क्योंकि मैंने आपको क्लाइमेटिक फैक्टर में रेनफॉल के पैटर्न समझा दिए। रेनफॉल में मैंने फिर आपको ये भी बताया कि साउथ वेस्ट मानसून है वो इंडिया में कब आता है, एक जून। केरला में एक एवरेज डेट है, अगर एक जून को आ गया मतलब मानसून टाइम पे आ गया, उससे पहले आ गया तो अपन बोलते हैं मानसून जल्दी आ गया, लेट आ गया। तो एक जून एक एवरेज डेट है, फिक्स डेट कर दी हम लोगों ने। उसी टाइप से हम इसकी डेट फिक्स कर रखी है कि कब ये विड्रॉ होता है। तो इसकी विड्रॉ की कुछ डेट है, मुझे भी इतना याद नहीं रहता इसका। ये शायद एक अक्टूबर है इसका कि एक अक्टूबर से ये विड्रॉ करने लगता है। ये पिछली बार न्यूज़ में था क्योंकि जो मानसून है वो थोड़ा डिले हो गया था। तो अपने यहाँ एवरेज डेट जो है एमपी का वो लगभग 10 अक्टूबर के आसपास हो जाना चाहिए, क्योंकि जो 15 अक्टूबर है, 15 अक्टूबर यहाँ पर एक एवरेज ही पूछा था इन्होंने कि प्रदेश में दक्षिण मानसून की समाप्ति तिथि है। अब पिछले साल डेल हो, डिले हो गया तो इसका मतलब उन्होंने डिले थोड़ी पूछा था, उन्होंने ये पूछा था कि एवरेज कब ख़त्म हो जाता है। 15 अक्टूबर में तो लास्ट मानसून देश को छोड़ देता है, केरल के कोस्ट से छोड़ देता है। तो 15 अक्टूबर में तो केरल को है, तो एमपी में तो पहले जाएगा। अब इसमें आप देखोगे तो 10 अक्टूबर से पहले की कोई और है ही नहीं, 25 तक तो वो भाई समुद्र के ऊपर होगा, नवंबर का तो मेडागास्कर में पहुँच जाएगा, इस टाइम तक तो नॉर्थ ईस्ट आ चुका होगा अपना। तो ये पन-, 10 अक्टूबर अपनी सही डेट है। तो ये मैं मान लूँगा कि इसका ठीकरा भी मेरे ऊपर फूटेगा, क्योंकि थोड़ा पढ़ाया तो थोड़ा और एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। चीरेप्टेरोफिली चिमगादड़ जो पॉलिनेशन करते हैं, इसे तो 10 बार बता चुका हूँ, पहले कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं। एक मुद्दा है tropical evergreen forest of Western Ghat are found in which of the following height. भाई ये ऐसा क्वेश्चन है ना तो मैं पढ़ाया है और ना आगे पढ़ाऊँगा। देखो भाई कौन सा फॉरेस्ट कितनी हाइट पे है, 16 टाइप के फॉरेस्ट हैं, फर्दर सब डिवाइड कर दोगे तो 221 होते हैं। अब 16 वाले हैं, इन्हें कहाँ तक डिटेल में पढ़ाऊँगा आपको। इतने डाटा को एक्सप्लेन करेंगे ना तो अपने जो नोट्स जो इस साल आपको साढ़े पाँच सौ छः सौ पेज के आसपास दिए जाने वाले हैं वो 2000 पेज के हो जाएँगे, Forestry में ही डूब जाओगे। ऑप्शनल नहीं है भाई, पार्ट है उसका। तो ऐसी चीज़ों में तुक्का ही मारना पड़ता है, इसमें डिटेल में नहीं जाएँगे।
अपने पास जो ए पी द्विवेदी की बुक है सिल्वीकल्चर, उसमें इन्होंने बोला है कि ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है वो 500 से 700 मीटर की रेंज में होते हैं। और एक जो आईएफएस है कर्नाटका से, उन्होंने कर्नाटका के जो फॉरेस्ट है उनके ऊपर लिखा है, बुक लिखी है, तो उनके अकॉर्डिंग जो कर्नाटका में जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है वो 250 से 1250 मीटर की हाइट में है। अब इस हिसाब से ये नहीं देखा जाता कि कौन बिल्कुल एग्जैक्टली फिट हो रहा है, ये एवरेज रेंज होती है, तो इसके हिसाब से आपका ये भी क्वेश्चन फिट बैठ रहा है। ये भी कोई गलत रेंज नहीं है। आप इसमें ये नीचे की मैंने शायद गोला गलत लगा दिया भाई, ये 500 वाला नहीं गोला, मुझे ये 300 से 1200 का गोला भरना था, यहाँ मार्क गलत कर दिया गया है। तो आपका पॉसिबल आंसर हो सकता है ए और डी, ठीक है, इन दोनों में से आपका कोई आंसर हो सकता है। गलत तो ये भी नहीं है, इनकी भी एक रेंज पड़ रही है, तो एक ऑप्शन ये हो सकता है क्वेश्चन डिलीट मार दें या फिर उसका ए और डी दोनों दे दें। ये अपन ने ना तो कराया है और ना आगे करवाने वाले हैं। तो सिल्वीकल्चर में बात की जाए तो यहाँ पर अपने तीन क्वेश्चन आए हैं, तीन में से एक तो अपन ने कराया है चीरेप्टेरो वाला, दो नहीं कराए हैं, यानी कि कौन सा मानसून वाला का विड्रॉ होता है और ये एक, एक टाइप का क्वेश्चन। और सिल्वीकल्चर में लुटिया डूबी है अपनी। मैंग्रोव्स में कोल्ड डेजर्ट में बोलता रहा हूँ कि भाई सिलेबस में नहीं था, इलेवन में दो क्वेश्चन आए, ट्वेल्व में वो चौदह वाले में पेपर में आए, आएँगे आएँगे दो क्वेश्चन तो आएँगे, लेकिन नहीं आए, एक भी नहीं आया भाई उसमें से। नेक्स्ट है सिल्वीकल्चर सिस्टम, भाई इससे एक क्वेश्चन आ गया है, ये सिलेबस में नहीं है अपने, बट आपको नोट्स दे दिए गए थे। सिलेबस में नहीं है तो हम लोगों की भी इच्छा नहीं होती है पढ़ाने की, मतलब पता तो होता है, लेकिन क्या है कि अगर कुछ एक्स्ट्रा पढ़ाते हैं तो हो अल्लाह मचा लेते हैं, बोला सिलेबस में नहीं है क्यों पढ़ा रहे हो। तो इसका एक जनरल रिव्यू किया था। इस पे क्वेश्चन आया था कि जो देवदार फॉरेस्ट है उत्तराखंड और हिमाचल के, वो किसके अंडर है। ये Indian regular shelter wood system है, नोट्स में सीधा लिख रखा है, जिनने पढ़ लिया है वो लगा के आएँगे, जिनने नहीं पढ़ा होगा वो नहीं आएँगे। Application of principle of silviculture system, देखो application of the principle of silvicultural system in the management of forest of India is mostly based on, कि भाई भारत में वनों को मैनेज करने के लिए आप कौन सा सिल्वीकल्चर सिस्टम अप्लाई करेंगे, ये बाय लार्ज किस बात पर डिपेंड करता है। फॉरेस्ट मैनेजमेंट का मुद्दा है, तो यहाँ ऑप्शन में आप कुछ भी ज़बरदस्ती कर सकते हैं। यहाँ वो सिल्वीकल्चर सिस्टम की बात नहीं कर रहा है, ये तो ये बोल रहा है कि इस कौन सा सिल्वीकल्चर सिस्टम अप्लाई करोगे Forest management की बात कर रहा है, तो ये डिपेंड करता है कि आप अपने फॉरेस्ट को किस बेसिस पे मैनेज कर रहे हैं। बकाया कि आप उसके हिसाब से लगाओ तो कुछ ऑप्शन तोड़ है नहीं, लेकिन ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। ये जो क्वेश्चन है इसे मैं डाल रहा हूँ फॉरेस्ट मैनेजमेंट में, क्योंकि मैनेजमेंट अपने सिलेबस में है, तो इसे वहाँ कंसीडर करके चलेंगे हम लोग। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है सिल्वीकल्चर सिस्टम का जो सिलेबस में नहीं था, लेकिन अपने में नोट्स में अपने दे रखा है और ये अपने वहाँ से फंस गया। तो सिल्वीकल्चर सिस्टम में मैं बोल दूँगा कि भाई मैं ठीक हूँ, आपको एक्स्ट्रा दे के अच्छा किया, मैंग्रोव्स में एक्स्ट्रा दे करके कुछ नहीं मिला। इसका मतलब ये नहीं है कि मैंग्रोव से क्वेश्चन नहीं आया तो आप मैंग्रोव्स पढ़ना छोड़ दोगे। आपको पढ़ना है और पहले से ज़्यादा बेहतर तरीके से मैंग्रोव्स पढ़ना है। फर्स्ट पेपर था तो थोड़े सिंप्लीफाई आए, दिसंबर वाले में लंका लगा सकते हैं। नेक्स्ट है tree species, important tree species. Syllabus में सिंपल था, जो उनने क्वेश्चन वो दे रखा था 10-12 स्पीसीज, वहीं से क्वेश्चन बनाए हैं इनने। टेक्टोना ग्रैंडिस है, इसका botanical name of teak, scientific name of khair और साइंटिफिक नेम ऑफ साल, ये तीन सीधे से बोल रखे थे उन्होंने, अपन ने रट्टा मार दिया था। इसके साथ भी आपको लंबी सी एक लिस्ट थमा दी गई थी, उसका पर्पज़ ये था कि आप पूरी Forestry में वेरियस जगह जो दुनिया भर के नाम पढ़ने वाले थे, आप है ना एक साथ पढ़ लो, थोड़ा आसान हो जाएगा आपको याद करना। तो ये अपने बोल सकते हैं कि इसमें अपने मार्क्स जो है थ्री, थ्री के तीनों क्वेश्चन अपन ने कवर करे हैं। तो यूनिट वन का जो अपना पूरा खाका निकलेगा, जनरल Forestry में छः कवर किए, तीन नहीं किए, सिल्वीकल्चर में एक कवर किया, इसमें दो नहीं हो पाए अपने, मैंग्रोव्स में एक गलत लिख दिया भाई, मैंग्रोव्स में नहीं है कोई अपना, सिल्वीकल्चर सिस्टम में एक है, ट्री स्पीसीज के तीनों की तीनों कवर किए हैं, तो टोटल जो है ये गलत जोड़ दिया है, तीन दो पाँच छः, ये ग्यारह है। टोटल हम लोगों ने ग्यारह क्वेश्चन अपनी यूनिट वन में प्रिपेयर कर चुके थे और पांच क्वेश्चन ने अपनी लुटिया डुबाई है। ये यूनिट वन की अपनी परफॉर्मेंस है। अब देखते हैं यूनिट टू। यूनिट टू में अपने दो सब्जेक्ट हैं, एक है फॉरेस्ट मेंसुरेशन और दूसरा है फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन। सबसे ज़्यादा लंका इसी सब्जेक्ट ने लगाई है। <clears throat> Forest mensuration, mensuration से भाई एक क्वेश्चन आया है, लॉग स्केल, लॉग स्केल में ये है most common use for measuring logs. Log को मेजर करने के लिए आप क्या यूज़ करते हैं, मेजरमेंट का इशू था। देखो भाई, इसके आंसर सभी उपरोक्त सभी ये बिल्कुल हो सकता है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ। मेरे पास इतना टाइम नहीं निकल पाया कि मैं अदर ऑप्शन को चेक कर सकूँ। लॉग स्केल मैंने आंसर इसलिए लगा दिया था क्योंकि इसे मैं काफ़ी लंबे टाइम से पढ़ता आ रहा हूँ। तो जैसे ही क्वेश्चन देखा, अच्छा ये लॉग को मेजर करना है, इसे तो हम लॉग स्केल से करते हैं। तो क्योंकि मैंने पढ़ा है लॉग स्केल, इसका मतलब ये नहीं है कि वही चीज़ें हों। वेट स्केल, वॉल्यूम स्केल ये हो सकते हैं, तो मैं इस पर अभी कुछ बोल ही नहीं रहा हूँ। इसका आंसर मैंने ये लगा दिया कि भाई ये हो सकता है, लेकिन इसका ये पॉसिबल आंसर है, ये पॉसिबल हो सकता है, और इसे अपन ने कवर नहीं किया। और ऐसा भी नहीं है कि अपडेट करेंगे तो मैं लॉग स्केल या इस टाइप की चीज़ें आपको आगे पढ़ाऊँगा, बिल्कुल नहीं पढ़ाने वाला। ये कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। ये हम लोगों ने पढ़ाई थी जब हम लोग मास्टर लेवल पे पहुँच गए थे, तो वहाँ जब आपको volume measurement by large level पे वॉल्यूम टेबल की प्रिपरेशन करनी होती है, वहाँ पर ये लॉग स्केल वगैरह रेफर करते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा डीप हो जाएगा। केवल इसी क्वेश्चन के लिए करना एक अलग बात है कि दो लाइन जोड़ दूँगा, लेकिन लॉग स्केल जब आप रेफर करते हैं तो फिर वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो डिटेल करना अपने लिए फ़ायदेमंद नहीं है। तो आप ऐसा सोच सकते हैं कि कोई भी एग्ज़ाम है उसमें दस परसेंट क्वेश्चन फालतू के आते हैं, तो उसमें से डाल दो, प्रेशर नहीं लेना कि ऐसा आ गया है तो हमें उस पर करना ही है, करना ही है, वो फालतू का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है Forestry यूटिलाइजेशन। काम नहीं करेगा क्या भाई? Forestry यूटिलाइजेशन, इसमें मैंने मेडिसिनल प्लांट्स को भी कुछ जोड़ दिया था। Forestry यूटिलाइजेशन में दो सेक्शन आते हैं। पहला पार्ट आता है वुड साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जिसमें पेड़ों की जो कटाई के तरीके हैं, ट्रांसपोर्टेशन है, वुड सीजनिंग है, वुड के जो डिफेक्ट हैं और वुड सीजनिंग, वुड प्रिजर्वेशन है, ये सारी चीज़ें हैं वो आती हैं वुड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। और resin yielding plant, dye yielding plant, ये सारी चीज़ें हैं, इन्हें पढ़ते हैं हम लोग माइनर Forest प्रोडक्ट। इन कंबाइंड को हम लोग एक्चुअली क्या करते हैं, एकेडमिक में एक बुक आती है त्रिभुवन मेहता की, तो उसमें ये दोनों चीज़ें इकट्ठी हैं, तो हम लोगों के दिमाग में फिट हो जाता है कि अच्छा Forestry यूटिलाइजेशन मतलब ये पूरा, अदरवाइज इसे दो अलग-अलग मास्टर लेवल पे अलग-अलग सेपरेट बांट लेते हैं। तो आपका भी पार्ट जो है वो ऐसे ही बांट दिया गया था, इकट्ठा कर दिया गया था। इसमें ये जो यूटिलाइजेशन है उससे आए हैं टोटल नौ क्वेश्चन। इसमें वुड साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले पार्ट से आए हैं पाँच क्वेश्चन और फॉरेस्ट जो माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट है उससे आए हैं चार क्वेश्चन। इनमें माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट देखो टोटल इससे दस यूनिट, हर यूनिट से लगभग दस क्वेश्चन से हैं आपके। इसमें जो अपने माइनर फॉरेस्ट प्रोडक्ट के हैं वो अपन ने पूरी तरह से कवर करे हैं, उसके चार क्वेश्चन आए और चारों के चारों अपन लोग कवर करके आए हैं। लेकिन डब्ल्यू एस टी जो वुड साइंस एंड टेक है उसके पाँच क्वेश्चन आए थे, उनमें हमें केवल एक ही आता था जिसे अपन लोगों ने कवर किया, चार क्वेश्चन कवर नहीं करे। ये अपनी लूप होल है, इसे हम लोगों को मीन्स कोर्स करेक्शन करना पड़ेगा इसका। जैसे बॉम्बैक्स सीबा, भाई ये कपॉक यील्ड करता है, बॉम्बैक्स सीबा है, कपॉक निकलता है इससे, वो पूरा फ्लो वो होता है, उसमें फ्लैश फ्लॉस निकलता है। आप नोट्स में देख लेना, फ्लॉस यील्डिंग, उसमें ये बॉम्बैक्स सीबा मिल जाएगा। इसका ये नाम है, यहाँ पर लिख तो ये रखा है बॉम्बैक्स सीबा है यील्ड नेचुरल प्रोडक्ट, ये इनने इसका नेम लिख दिया है, यहाँ से नेचुरल नहीं है। यहाँ पर इन्हें अगर लिखना था प्रोडक्ट तो यहाँ लिखना था इन्हें फ्लॉस, क्योंकि इससे फ्लॉस यील्ड होता है ना। ये तो इन्होंने उसका हिंदी नाम लिख दिया, क्या जो सॉरी इंग्लिश नेम है इंडियन कपॉक, तो ये क्या है भाई, क्या बोल सकते हैं। सिसल फाइबर है, अगेव सिसलाना है, ये नोट्स में है, ये नोट्स में मिल जाएगा। Hide and skin are converted into, अब भाई ये उसको बोलोगे नोट्स में है नहीं, अबे भाई ये जो हाइड है ना, स्किन, टेनिन होता क्या, टेनरी जानते हो, जो चमड़ा जो सफाई करते हैं उनको टेनरी बोलते हैं, और ये जो टेनिन है वो उन टेनरी में यूज़ किया जाता है, वो उद्योग है टेनरी इंडस्ट्रीज। तो इससे जो टेनिन निकलता है वो चमड़े की जो मीट है उसको साफ करने में, जैसे चमड़ा स्मेल ना दे, लूज लूज हो जाए, मुलायम हो जाए, उसमें यूज किया जाता है। तो सीधा सीधा है टेनिन टेनरी। यहाँ पर चमड़ा है, आप क्या बोल सकते हैं इसको, जरा थोड़ा बहुत भी आइडिया वो लगा सकते हैं, मुझे याद नहीं है कि नोट्स में ये है, शायद मैंने लिख रखा है ये नोट्स में। सैप डिस्प्लेसमेंट, ये बाउचरी है, इसके बाउचरी प्रोसेस है, उसी के ब्रैकेट में ये लिख रखा है सैप डिस्प्लेसमेंट, तो इसे हम लोग पहले ही से कर चुके हैं। जो हम लोगों ने नहीं किया है वो है मेनली जो लिग्निन, सेलुलोज, जो टिश्यू यानी कि वुड साइंस एंड टेक के जो टिपिकल कॉम्प्लेक्स है, टिपिकल जो पार्ट है, उन्हें हम इतनी डिटेल में नहीं गए थे। उनसे ये सारे के सारे पाँच क्वेश्चन, चार क्वेश्चन निकल आए। जैसे पहला लिग्निन की माप को दर्शाता है, जो अपशिष्ट the residual lignin अगर कोई टिम्बर है या वुड प्रोडक्ट है उसमें कितना लिग्निन अभी बचा हुआ है उसको कैसे मेजर करते हैं, ये पेपर इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। उसका क्या ऑप्शन है, यहाँ गलत लिखा हुआ है ऑप्शन, इसका मैं भी श्योर नहीं हूँ क्योंकि मुझे भी नहीं पता इसका। कुछ लोगों ने इसका कप्पा पार्टिकल कप्पा नंबर दे दिया था, इसको फिर गूगल वगैरह किया तो कप्पा सीधा सीधा मिल गया, इसलिए मैं मान के चल रहा हूँ कि इसका आंसर ये है, लेकिन एग्जैक्टली मुझे भी नहीं पता उसका, क्योंकि इतना डिटेल में कभी रेफर नहीं किया, कभी एकेडमिक्स में किया गया था तो किसे याद रहता है, आठ दस साल पहले पढ़ा हुआ। नेक्स्ट इसमें है स्टेटमेंट फॉर क्वार्टर सौ, कि भाई ये जो क्वार्टर सौ है उसके लिए ये श्रिंक सॉइल, अब क्वार्टर सौ है वो सौ पढ़ाऊँगा तब देख लेना। इसे हम लोगों ने भी आपको लकड़ी को चीरना नहीं सिखाया। अब मैं बोलूँ कि ये जो सीट साइज है, प्लाईवुड आपको पता है कि प्लाईवुड का नॉर्मल सीट साइज क्या होता है, बोलूँगा अरे इतना तो तुम्हें आना चाहिए, तो भाई गले आने की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसी चीज़ें हैं जो Forestry से अगर आप हो तो आपको थोड़ा एक बेसिक आइडिया रहता है, नॉन Forestry को नहीं आएगा। जैसे आपके आसपास दरवाज़ा होगा तो अपने जो गेट है वो कितने के होते हैं, यूजुअल जो गेट का साइज है वो रहता है थ्री फीट, ये थ्री फीट होगा और ये होता है अपना six feet, three feet by six feet. ये तो अपने गेट का साइज़ है। लेकिन जो प्लाई बनाई जाती है वो इसमें थोड़ा बड़ी करके बनाई जाती है, इसे एट की की जाती है और इसे फोर का किया जाता है, फोर बाई एट का रहता है। ऐसा इसलिए क्योंकि प्लाई केवल दरवाजे ही बनाने के काम में नहीं आती है, जो वुडन वर्क है आप दीवारें बना देते हो उसकी, उनमें भी ये यूज़ होते हैं, तो वहाँ बड़ा फ्रेमवर्क यूज़ होता है। तो इसका प्लाई का साइज़ ये रहता है four feet by eight foot. इसे भी हम लोगों ने अपने नोट्स में कवर नहीं किया, ये थोड़ा डिटेल ज़्यादा हो जाता है। तो ये बोल सकते हैं कि वुड साइंस वाले टॉपिक में जैसे ये पूछा है फिनोलिक कंपाउंड जो है जब टेनिन की हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो कौन-कौन से निकलते हैं। ये बात अलग है कि आप में से बहुत सारे लोग ये ऑल ऑफ the above लगा के आ गए और वो करेक्ट है, लेकिन भाई हम लोगों ने इसे नहीं पढ़ाया है। Resin having high percentage of essential oil, भाई ये नोट्स में भी लिखा है ओलियो रेजिन, ऑयल और रेजिन इसका नाम ही है वो जिसमें एसेंशियल ऑयल ज़्यादा होता है। जिनने हिंदी पढ़ ली वो भी यहाँ राल का वह प्रकार जिससे सुगंधित तेल की अधिकता पाई जाती है, यहाँ पर है तैलीय राल, तो कॉमन से थोड़ा बहुत समझा जा सकता था, इसे अपन ने नोट्स में दे रखा। तो यहाँ अगर सेकंड यूनिट का काला चिट्ठा देखा जाए तो हम लोगों ने मेंसुरेशन में एक चूना लगा है अपन को, वुड साइंस में एक बना है हम पे, <clears throat> चार नहीं बने हैं।
यूटिलाइजेशन में चार बने हैं, चारों के चारों आ गए अपने। तो इसमें अपने पाँच तो अपन क्वेश्चन बना सके नोट्स से पढ़ के, और पाँच नहीं। नोट्स से मतलब आपने नोट्स पढ़ा है, ऑब्जेक्टिव लगाए हैं या क्लास ज्वाइन की। तो क्योंकि क्लास में कई बार चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो नोट्स में छूट जाती हैं, क्लास में बता दिया जाता है। तो यहाँ पर अपना इस यूनिट में फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो रहा है। तीसरी यूनिट लेते हैं लेजिस्लेशन की। ये एक्ट पॉलिसी है। लेजिस्लेशन में ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं था जो हम लोग पहले ना कर चुके हो। ये वाइल्ड लाइफ एक्ट वाला क्वेश्चन है, बोला था ना आपसे कि जो अमृता देवी बिश्नोई का क्वेश्चन राजस्थान में आया था, ये सेम राजस्थान आर एफ में क्वेश्चन आ चुका था। और मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन मैंने शायद आपको टेस्ट पेपर में करवाया हो या फिर आपको क्लास में तो ये बता ही दिया गया होगा। एक कॉमन सा ऐसा इशू रहता है कि कितने चैप्टर कितने सेक्शन होते हैं, तो इसे हम लोग करवा चुके थे। फॉरेस्ट पॉलिसी वाला ये है, सिंपल सा है, कब क्या हुआ है। यहाँ पर पीपल पार्टिसिपेशन है, कई बार बोल चुका हूँ कि 1988 की पॉलिसी में फर्स्ट टाइम आया है और 1990 में नोटिफिकेशन आया, जिसके बाद जेएफएम स्टार्ट हुआ। वो जेएफएम 90 वाला भी, वो जेएफएम का भी मुद्दा आ गया और यहाँ भी पूछ लिया। ये बायोडाइवर्सिटी एक्ट, ये क्वेश्चन के साथ इशू क्या है, यहाँ पर इनने पूछा बायोडाइवर्सिटी एक्ट, ये क्वेश्चन में क्या कंपाइलेशन में कुछ गड़बड़ी कर दी इनने। Biodiversity act was sign by India, भाई बायोडाइवर्सिटी एक्ट साइन नहीं करेगा। बायोडाइवर्सिटी एक्ट कब आया, वो तो आया 2002 में। अब यहाँ पर यह है यूएन कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी, उसको साइन इंडिया कर सकता है, तो वो कब किया, वो तो 94 के आसपास कुछ किया है इन्होंने, तो उसमें ऑप्शन नहीं है, तो शायद उम्मीद कर सकते हैं कि या तो क्वेश्चन ये डिलीट मारेंगे, अदरवाइज 2002 लगा के निकल लेंगे। इकोलॉजिकल बैलेंस कई बार बोला जा चुका है, सब के सब ये कवर है अपने। स्टेबिलिटी को कितना चाहिए, 33%। फॉरेस्ट लॉ क्या है भाई, स्पेशल लॉ है। कुछ अभी भी कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ लेके चल रहा है। कॉन्स्टिट्यूशन लॉ का मतलब होता है वो लॉ जो कॉन्स्टिट्यूशन से पावर डिराइव्ड करते हैं। फॉरेस्ट लॉ है इंडियन Forest एक्ट 1927, कॉन्स्टिट्यूशन जब था भी नहीं उससे पहले से चल रहा है। लॉ के बहुत सारे टाइप होते हैं, कस्टम लॉ है, आपको अपने मदर फादर का रिस्पेक्ट करना, ये संविधान में नहीं लिखा है भाई, ये कस्टमरी लॉ है। आपको छोटी बहन है, बड़ी बहन है, रिस्पेक्ट करना है, ऐसे नहीं कि आप अपने बापू को गलिया करके बुलाओगे। तो ये कस्टमरी लॉ है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ नहीं है। फॉरेस्ट जो है वो स्पेशल लॉ है। IT law, IT जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, उसके बनाने के लिए भले ही संविधान से कुछ पावर लेकर के बनाया गया है, लेकिन वो स्पेशल लॉ है, कॉन्स्टिट्यूशनल बोल सकते हो आप उसे, वो कॉन्स्टिट्यूशन के साथ भी आता है, बट वो लॉ की पावर जो है कॉन्स्टिट्यूशन ड्राइव की है, कॉन्स्टिट्यूशन में लिख नहीं दिया गया है IT law.
वो एक स्पेशल लॉ है किसी स्पेसिफिक फील्ड को टारगेट करने के लिए। जनरल लॉ होते हैं सभी के लिए, तो फॉरेस्ट लॉ है वो स्पेशल लॉ है। ये कई बार लोगों को कन्फ्यूजन इसमें हो जाता है। नेक्स्ट है नेशनल एग्रो Forestry पॉलिसी फरवरी 2014 में, ये भी कई बार आ चुका है क्वेश्चन, 15-20 बार हो चुका होगा। Forest एक्ट जो है इसमें कितने चैप्टर कितने सेक्शन है, कॉमन सा क्वेश्चन है। इंडियन ये फॉरेस्ट राइट एक्ट वाला पूछ लिया इन्हें 2006 का। तो यहाँ बोल सकते हैं कि अपना जो फॉरेस्ट लेजिस्लेशन है इसमें अच्छी परफॉर्मेंस है। इससे 9 क्वेश्चन आए और 9 के 9 क्वेश्चन अपन लोग कवर कर रहे हैं। दूसरा भाई है एग्रो Forestry, सोशल Forestry, बहुत अच्छा टॉपिक है ये, अक्सर क्वेश्चन आते हैं लेकिन भाई ने नहीं पूछे, लुटिया डूबी है उसमें अपनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाटर साइड मैनेजमेंट से। जितना पढ़ाया डेफिनेशन ये फलाना ढिमका कुछ नहीं पूछा इन्होंने, और जो पूछा वो हमसे बना नहीं। जैसे एक पूछा इन्होंने कि पाए पाइनीज जो है वो वाटर कंजर्वेशन वाला सिस्टम है, उसे भाई हम किस स्टेट में यूज़ करते हैं। ये अपने नोट्स की फॉल्ट है या हमारी क्लासेस की फॉल्ट है। देखो वाटर सेट जब हम लोग पढ़ते हैं उसमें ये टॉपिक है, शायद क्वेश्चन में पहले नहीं दिया गया, लेकिन जैसे नीलोखेरी प्रोजेक्ट है तो आपको नीलोखेरी पूछा जा सकता है, गुजरात वालों से भी पूछा जा चुका है। तो जब आप लोग वाटर सेट पढ़ते हैं तो उसमें कहाँ पर किस नाम से बोला जाता है, इस टाइप के क्वेश्चन पहले आते रहे हैं। बट ये है कि जब आपको नोट्स बनाए गए तब उस टाइप की चीज़ें, नोट्स बनाए गए, पढ़ाए गए, उस टाइम पे चीज़ें स्कैप हो गई, नहीं हो पाई वो। बाद में शायद चीज़ें ऐसी होती हैं कि उस एरिया पे ध्यान नहीं जा पाता है। तो ये बोल सकता हूँ कि मैं, हाँ, हमारी साइड से फॉल्ट लाइन है, इसे हम लोगों ने कवर नहीं करवाया, लेकिन इसको पता था कि इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। दूसरा जैसे ग्रेजिंग है, ग्रेजिंग पर क्वेश्चन आया है अभी कि भाई जो साउथ वाला आंध्रा वाला है, जो आंध्रा कर्नाटका और शायद एमपी में जो होता है खड़ा कंचा सिस्टम कुछ, ये ग्रेजिंग यहाँ पर क्या है इसको हमें पढ़ना होता है, ये कॉमन सा है यहाँ पर, तो वो भी इस टाइप का है। ये दो क्वेश्चन ऐसे हैं जिन्हें हम लोग कवर कर सकते थे, लेकिन फॉल्ट रहा, हम लोगों ने कवर समय रहते नहीं किया। इस टाइप की गलतियों को इस साल ऐड करेंगे कि भाई ये गलतियाँ ना हो। ये मोस्ट इफेक्टिव मेथड है सॉइल कंजर्वेशन का। देखो सॉइल कंजर्वेशन करना है, इसमें फेंसिंग करके क्या कर लोगे, फेंसिंग से एनिमल रुक जाएंगे, लेकिन इरोजन जहाँ हो रहा है, वाटर का बरसात होकर इरोजन कर रहा है, फेंसिंग करेगा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चेक डैम हेल्प कर देगा, लेकिन उसकी एक लिमिटेशन है। सॉइल फिलिंग, अबे इरोजन हो रहा है, मिट्टी भर दो वो भी बह जाएगी, क्या फ़ायदा है। तो सबसे बेस्ट जो तरीका है, मोस्ट इफेक्टिव है, वो है रिवेजिटेट करना। मोस्ट इफेक्टिव है, इजी है और इकोनॉमिक है। चेक डैम है वो इकोनॉमिक थोड़ी है भाई, छोटे छोटे में आजकल दस दस लाख खर्च हो जाते हैं छोटे छोटे डैम बनाने में, तो इकोनॉमिक नहीं है। <clears throat> यूनिट थर्ड में है जीएफएम। जीएफएम में एक क्वेश्चन आया था कि भाई इंडिया में है, in which year GFM movement was started, तो हम लोग 1990 ही लगा के चलेंगे और यही अपना करेक्ट है। तो यूनिट जो थ्री है, हाँ इसमें एक क्वेश्चन और है, वन धन योजना या वन धन स्कीम, इस ये जो वन धन स्कीम है वो कब से स्टार्ट हुई, इसे आप ट्राइबोलॉजी में रेफर कर सकते हैं क्योंकि एक्चुअल में ट्राइबल डेवलपमेंट या ट्राइबल इकोनॉमी जो है हम लोग ट्राइबोलॉजी में पढ़ते हैं, तो वहाँ का टॉपिक है। बट मैं इसे अपने में इसलिए कंसीडर करके चल रहा हूँ कि हाँ एक टॉपिक आता है कि जब मैं आपको फॉरेस्ट पढ़ा रहा हूँ तो वैसे हम लोग Forestry में इसे कंसीडर नहीं करते हैं, लेकिन हाँ ये बोल सकते हैं कि Forestry सेक्टर से जो जुड़े हुए हैं, जैसे फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन है, उस सेक्टर से जुड़ी हुई स्कीम है, उन्हें समझाना भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बट ये बेसिकली ट्राइबल डेवलपमेंट से है, तो इसे आप कंसीडर कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। तो यहाँ कुल मिला के <clears throat> GFM में मैंने इसे डाल लिया है, मैं मान के चल रहा हूँ कि ये भाई मेरी गलती है और मैंने नहीं करवाया आपको। तो ये अपनी परफॉर्मेंस है यूनिट थ्री में। लेजिस्लेशन के नौ क्वेश्चन, वाटर साइड का एक क्वेश्चन और जीएफएम का एक, तो इसमें अपन ने परफॉर्मेंस है ग्यारह क्वेश्चन अपन ने कवर किए हैं और ये चार क्वेश्चन हैं जिन्हें कवर नहीं किया गया है। ए, नहीं नहीं भाई गलत लिख रखा है, एग्रो Forestry का कोई क्वेश्चन ही नहीं आया है। यहाँ दो क्वेश्चन है जो अपन ने कवर नहीं करे। तो अपनी परफॉर्मेंस रही ग्यारह वर्सेस दो की, इसकी परफॉर्मेंस अपनी ठीक है। मैंने कहीं गड़बड़ी कर दी है इसमें यूनिट थ्री, क्योंकि लास्ट में जब कैलकुलेशन होंगी तो ये चीज़ें गड़बड़ हो जाएंगी अपने ग्यारह वर्सेस दो की। और एक और चीज़ कहीं लिखी थी, जस्ट अ मोमेंट, पाँच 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 है यूनिट टू, यूनिट वन का क्या परफॉर्मेंस थी मेरी, ये ग्यारह पाँच की है यूनिट वन की। अब अपने वापस आ जाते हैं यूनिट फोर में क्या परफॉर्मेंस रही है। फॉरेस्ट में पहला है फॉरेस्ट मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का ये क्वेश्चन था, वहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव वाला समझा था, इसे अपन नॉर्मल वे में कर चुके हैं। दूसरा फॉरेस्ट प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन में भी ठीक ठाक रहा है अपना, कॉमन से क्वेश्चन आए हैं, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन आए हैं फॉरेस्ट प्रोटेक्शन से, जिसमें से अपन तीन लोग कवर, तीन को कर चुके थे।
कौन सा है जो not cause the natural fire? तो ये नेचुरल थोड़ी है इंजन, ये तीनों हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, नोट्स में है पूरी तरह से। Which of the following forest fire is more destructive? भाई क्राउन फायर होता है, ये बहुत कम है। क्राउन फायर को कंट्रोल करना मुश्किल है। आपने उत्तराखंड का एग्जाम्पल ध्यान रखना, उत्तराखंड में 2016 में फॉरेस्ट फायर लगी थी, या अभी कैलिफोर्निया में माहौल मचा रखा है इसने। एक बार जब क्राउन में लग जाता है तो फिर वहाँ पर क्या फ्यूल ही फ्यूल है क्राउन में, खासकर कॉनिफर्स में तो रेजिन है, तो ऐसे भभकती है कि फिर एक बार क्राउन के लगने के बाद फिर कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, इम्पॉसिबल सा हो जाता है। सबसे ज़्यादा जो है डिस्ट्रक्टिव ये क्राउन फायर होती है। नेक्स्ट है इसमें कंचा सिस्टम ऑफ ग्रेजिंग। बस यही बोल रहा था कि जो ग्रेजिंग है उसे एक बार सही से प्रॉपर वे में पढ़ने की ज़रूरत है। मुझे कंचा सिस्टम कब पता पड़ा, जब आप लोगों को जो एक एग्ज़ाम के बाद एक मॉड्यूल दिया गया होगा, वो 10-15 का एडवर्टाइजमेंट वाली जो बुकलेट रहती है, तो उस टाइम पे एक कंचा सिस्टम मिल गया था। बट यह है कि उस टाइम पे आपको देखे मुझे लगा इतनी सारी चीज़ें देने की ज़रूरत नहीं है, बस ग्रासलैंड के बारे में लिख रहा हूँ डिस्ट्रीब्यूशन, तो वहाँ तक ठीक है। तो कंचा सिस्टम जो है वो अपने एमपी में, एपी, कर्नाटका, तो एमपी में था इसलिए वो मुझे इंटरेस्ट लगा उसे पढ़ने में, तो तब पता पड़ा मुझे, लेकिन अपने नोट्स में इसे हम लोगों ने कवर नहीं किया। ये एक एरिया है कि कहाँ पर ग्रेजिंग का कौन सा सिस्टम चल रहा है, ये हमें पता होना चाहिए। ये अपनी नोट्स की फॉल्ट लाइन है। Which of the following fungi is not cause frumping, और भाई ये तीनों लिख रखे हैं उसमें नोट्स में, राइजोक्टोनिया, फाइटो, फाइटोप्थोरा, फ्यूजेरियम और एक और लिखा है, अब तो मैं बता रहा हूँ तो वो नाम निकल गया मुझे। एस्परजिलस, भाई ये एस्परजिलोसिस करता है, इसका डंपिंग ऑफ से कोई लेना देना नहीं है। चार फंजाई लिख रखी हैं, चारों में से तीन दे रखी हैं इनने, इनने अच्छा ही ये कर रखा है कि नाम बचा लिया मेरा। एक है लास्ट में वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी, इससे भाई दो क्वेश्चन आए हैं। अब दो में से ये बोल सकते हो कि ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिस्ट्रिक्ट है, ये एमपी वाले जो है ना कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन सी वाइल्ड लाइफ है, इसे मैं पढ़ाता ही नहीं हूँ आपको, मैं मान के चलता हूँ एमपी जी के में पढ़ रखा होगा। एमपी में कौन सा नेशनल पार्क है, कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व है, कौन से में किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है, ये कॉमन सी है, इसे मैं नहीं पढ़ाऊँगा, आगे भी नहीं पढ़ाऊँगा। तो ये एक क्वेश्चन है जो यहाँ पर आया था। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं। इसे मैं इसलिए कंसीडर करके चल रहा हूँ कि भाई अपने जो नोट्स दिए थे वाइल्ड लाइफ वाले उसमें ये लिस्ट दे रखी है मैंने, तो मैं मान सकता हूँ कि भाई ये मैंने दे दिया तो मेरा काउंट कर लो, तो इसे मेरा हटा दो, मतलब मेरा एक, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो या तो ये दोनों क्वेश्चन आप Forestry में जोड़ लो या फिर इन्हें हटा दो।
मैंने शायद फाइनल जो कैलकुलेशन है वो इन दोनों को जोड़ के कर दी है और मैंने ये माना है कि भाई इसे मैंने कवर किया है, इसे मैंने कवर नहीं किया है, तो निगेटिव निगेटिव वन वन करके कर रखा है। इस टाइप से अपनी ये परफॉर्मेंस निकल गई है टोटल। मैनेजमेंट का एक क्वेश्चन, प्रोटेक्शन के तीन और वाइल्ड लाइफ के एक, तो इस टाइप से पाँच क्वेश्चन अपन ने कवर कर लिए, दो क्वेश्चन नहीं करे। अब अपना आ जाता है टोटल चार यूनिट की परफॉर्मेंस। यूनिट वन जो है इसके, इसलिए मैंने लिखा था कि गड़बड़ हो रखा है, इसमें ग्यारह क्वेश्चन है, ग्यारह पाँच का था अपना रेशियो, दूसरे में पाँच पाँच का है, तीसरी यूनिट में अपना ग्यारह दो का है और यूनिट फोर जो है उसमें पाँच दो का अपना है। तो इस टाइप से अपन जोड़ सकते हैं कि ग्यारह दूनी बाईस और दस ये ग्यारह दूनी बाईस और दस बत्तीस, यानी कि बत्तीस क्वेश्चन अपन ने कवर कर लिए आउट ऑफ दस और चौदह, चौदह क्वेश्चन अपन ने कवर नहीं कर पाए हैं और बत्तीस क्वेश्चन अपन ने कवर कर लिए। टोटल ये क्वेश्चन कितने हो गए, बत्तीस चौदह छत्तीस, फोर्टी सिक्स क्वेश्चन हो गए। मतलब मैंने फोर्टी नाइन शायद गलत काउंट करके बता दिया आपको, फोर्टी सिक्स क्वेश्चन मान लो। और अगर आप जैसे वाइल्ड लाइफ के लास्ट के दो हैं क्वेश्चन उन्हें निकाल दोगे, क्लाइमेट वाला जो आया था साउथ वेस्ट मानसून का उसे निकाल दो, बीच में एक आध क्वेश्चन है ट्रैवल इकोनॉमी वाला था जो उसे निकाल दो, तो ऐसे अपने फोर्टी आ जाएँगे। यानी कि आप ये मान के चलेंगे कि चार यूनिट से चालीस क्वेश्चन उन्होंने दिए हैं। ये एक बेसिक आइडिया आपको आ गया है। अब ये जो अपना पेपर है इसका कंक्लूजन कर लेते हैं कि अपनी आगे की तैयारी क्या होनी चाहिए। तो पहला कंक्लूजन ये है कि कुछ में अपनी डिटेलिंग ठीक है, लेकिन जो एमपी का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उससे रिलेटेड जो बॉडीज़ हैं उनको हमें थोड़ा प्रॉपर वे में, स्ट्रक्चर वे में और डिफर करने की ज़रूरत है। कब बनी, कैसे बनी, क्या काम करती है, उसके बारे में थोड़ा डाटा होना चाहिए। जिससे जैसे फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है उसके बारे में फिर क्वेश्चन गलत नहीं होगा इस टाइप का। तो पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एमपी में कौन-कौन सी बॉडीज़ हैं फॉरेस्ट से रिलेटेड और वो क्या-क्या काम करती हैं। वैसे ही नेशनल लेवल पे जो मेन बॉडीज़ हैं जैसे wild life institute of India है, Forest सर्वे ऑफ इंडिया है, आई सी एफ आर आई है, एफ आर आई है। एमपी में जो अपना ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये कब बनी, ये डाटा अपने को पता होना चाहिए।
एक है फेमस पर्सनैलिटी का, जिसमें अपनी अमृता देवी बिश्नोई वाला है। तो ये चार पांच ही पर्सनैलिटीज़ हैं जो अपने इन्वायरमेंट या Forestry से रिलेटेड हैं। स्कीम है, इसे हम लोग बेसिकली ट्राइबोलॉजी में पढ़ेंगे कि ट्राइबल डेवलपमेंट स्कीम, क्योंकि Forestry से लिंकेज है तो वो कौन-कौन सी स्कीम है, वो वाला अपना एरिया है जहां हमें कोर्स करेक्शन की ज़रूरत है ट्राइबल वाले में। और <coughs> सॉरी, और जो अपना वुड साइंस एंड टेक है, वैसे मुझे ऐसा लग नहीं रहा है कि अगले पेपर में भी वुड साइंस एंड टेक इतना डिटेल आ जाएगा, लेकिन फिर भी क्योंकि सेटिस्फैक्शन नहीं होता है तो वुड साइंस एंड टेक को हमें थोड़ा और प्रॉपर वे में एक लेवल तक, उतना डिटेल में, इतना भी डिटेल में नहीं जाएंगे कि ये क्वेश्चन सॉल्व करना है तो वुड साइंस की पूरी बुक पढ़ डालें, लेकिन हाँ कुछ लेवल तक एक्सप्लोर कर सकते हैं उसे ठीक से। तो ये अपने एक होना चाहिए। नेक्स्ट ये है कि इसमें जैसे मैंग्रोव है उससे क्वेश्चन नहीं आया तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसे नहीं पढ़ेंगे, उसे भी पढ़ेंगे। सिल्वीकल्चर सिस्टम से क्वेश्चन आया है, मैंने आपसे वही बोला है कि सिलेबस को एक लेवल से ज़्यादा केयर नहीं करते हैं। वुड साइंस भी इतना डिटेल में सिलेबस में नहीं है, तो आपको वो भी पढ़ना पड़ेगा वुड साइंस, और ये सिल्वीकल्चर सिस्टम को भी हम सही से पढ़ेंगे। इंडियन ट्री स्पीसीज ठीक है, पहली बार पेपर हुआ है तो ये सुपरफिशियल गए हैं। आप जैसे एमपी में इन्होंने बीच में तीन चार एक्ट जोड़ दिए थे, ह्यूमन राइट वाला, अनटचेबिलिटी वाला, तो स्टार्टिंग में ये सीधा सीधा पूछते थे। जब कंटिन्यू कंटिन्यू रहा तो फिर ये उसके सेक्शन किसके अंडर क्या है ये पूछने लगे थे। तो वैसा इसके केस में है कि इन्होंने इस बार पूछा है तो अगली बार पेपर इसी लेवल का रहेगा, उसका कोई भरोसा नहीं रहता है, तो आपको एक लेवल तक की डेप्थ देनी ही पड़ती है। इसके साथ ही इस साल ये जो अपना कोर्स रहेगा इसमें एक दो सब्जेक्ट और जोड़ने वाले हैं, जिसमें एक है ट्री इम्प्रूवमेंट, उसे डिटेल में नहीं जाएंगे, दो पेज के आसपास रहेगा। बेसिक जो टर्मिनोलॉजी है उसकी वो समझेंगे यहाँ पर, और डेट क्या है, रेमेट क्या है, प्रोजनी टेस्टिंग क्या होती है, हाफ से फुल से प्रोजनी क्या होती है, उसकी बेसिक टर्मिनोलॉजी समझेंगे। फॉरेस्ट इंजीनियरिंग में जो चेन्स होती हैं उनके बारे में थोड़ा बेसिक देखेंगे, एक पेज के आसपास होगा उसमें। और फॉरेस्ट इकोनॉमिक्स में जो है कॉस्ट बेनिफिट रेशियो है, वाइल्ड लाइफ बायोलॉजी है, उसे थोड़ा प्रॉपर वे में एक्सप्लोर करेंगे कि जो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है उसके एंगल को इस बार एक्सप्लोर करेंगे हम लोग। तो ये चीज़ें आगे चलेंगी। अब एक इशू रहा कि हमें जो करना है, पहले हमें कंपटीशन का लेवल समझ में आना चाहिए, तभी डर बैठता है हम लोगों को। तो भाई ये देख लो, ये है ट्वेंटी ट्वेंटी का, इनकी टोटल वैकेंसी थी एक सौ ग्यारह। हो सकता है इस भाई ने गलत कर दिया हो, लेकिन आपको ज़्यादा बेटर पता होगा इसकी। मुझे ये लगता है कि दो सौ ग्यारह जो है सीट्स थी इसमें। कट ऑफ इसका जो है, ये कट ऑफ की लिस्ट है।
ठीक है, अभी क्योंकि मैन कट ऑफ दिखाना चाहिए था मुझे, क्योंकि ये स्लाइड दिखाने का पर्पज़ प्री के कट ऑफ से क्या फ़ायदा है, मैन का कट ऑफ होना चाहिए। बट मैन का भाई इसका भी नए पैटर्न वाले का हुआ ही नहीं है, मैन तो अभी एग्ज़ाम हुआ, कट ऑफ तो बाद में आएगा। तो उससे आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा कि एवरेज जो इसका कट ऑफ जाएगा उससे आपका हाई हायर जाने वाला है। उसके पीछे दो रीज़न है। पहला, लोग एग्ज़ाम को कैसे प्रिपेयर करना है अब ज़्यादा बेहतर तरीके से समझने लगे हैं। दूसरा, सीटें जो है वो लगभग हाफ हो रही हैं भाई, 63 सीट्स हो गई हैं, तो ऑब्वियसली कट ऑफ ज़्यादा जाएगा उसका। इस हिसाब से आप समझ लेना। यहाँ पर जो है ये जो अपना शुद्धि पत्र निकला था उसके बाद की ये सीटों का अरेंजमेंट है, तो उसमें जनरल की सीटें जीरो कर दी गई हैं, लेकिन जनरल वालों के पास एसीएफ की तीन सीटें हैं। और ये जो परियोजना आरएफओ है, ये जो अभी पूछा था कि ये बॉडी 1975 में बनी, वो उसी का है, पाँच ये है, तो इनके पास आठ सीटें हैं। ये आठ सीटों के लिए मगजमारी कर सकते हैं। ओबीसी वालों के लिए इस बार अच्छा है, 29 है, तो टोटल सीट देख लो 63 के आसपास है। अब ये क्योंकि ये 20 टाइम मोर बुलाते हैं तो 63 का मतलब हुआ 630 और 630 का डबल हो गया आपका 1260। इस बार इन्होंने टोटल बुलाए थे लगभग 3200 के आसपास लोगों को। वो अलग बात है कि 3200 में से 500 ने फॉर्म डीएफ ही नहीं भरा, फिर वो तो 2700 के आसपास हुए जिनका एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहे थे ये लोग। 2700 में भी 100 के आसपास लोग सौ सवा सौ देने नहीं गए, तो 2600 के आसपास हैं जिन्होंने मैन दिया है। बट फिगर तो एवरेज 3200 का ही रहेगा जो सिलेक्टेड हुए। आपकी लिस्ट है 1200 की, तो 1200 और 3200 का जो डिफरेंस है वो आप समझ लो, बारह दूनी चौबीस, लगभग ढाई गुना। तो आप खुद समझ लेना कि आपका कंपटीशन का लेवल किस हद तक मार काट मचाएगा। अब यहाँ पर एक इशू और है कि ये नंबर कम होने की फिगर की वजह से आपकी फीस बढ़ेगी, क्योंकि जो हम लोग चार्जेस तीन हज़ार हैं, तीन हज़ार में से कोई भी कुछ जीरोक्स मार लेंगे, कोई कुछ कर लेगा, कोई कुछ कर लेगा, तब भी अगर चार सौ लोग आ गए तो हमारी सैलरी निकल आती है। जो बच्चे हैं जो काम करते हैं उनकी सैलरी निकल आती है। अब भाई ये है ही बारह सौ, तो यहाँ बारह सौ में उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि यहाँ पर चार सौ छः सौ लोग ज्वाइन करेंगे तो हम चिंदी चो, चिंदी चोरी वाला काम कर करूँ करके दो दो सौ रुपये सौ सौ रुपये बचा करके इनकी सैलरी निकाल लेंगे, वो पॉसिबल नहीं है। <clears throat> उसमें भी आधे लोग फर्जीवाड़ा कर देते हैं तो फिर मुद्दा निकलता नहीं है। चलो ये माथा पच्ची वाली काम रही। अब मुद्दा आता है कि अगर आप सेल्फ प्रिपेयर कर रहे हैं, सेल्फ प्रिपेयर का मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मेरी भाई नोट्स की जीरोक्स मार करके आप तैयारी करना शुरू कर दो।
अगर आप सेल्फ कर रहे हैं तो आपको क्या रिक्वायरमेंट है? फर्स्ट रिक्वायरमेंट आपकी है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की। Sorry, previous year question paper जो अपने टेलीग्राम ग्रुप्स हैं, एमपी का डेडिकेटेड टेलीग्राम ग्रुप है, उस पर अपलोड होता रहता है। हिमाचल का है, गुजरात का पेपर है, एमपी का है, वो डाउनलोड है। छत्तीसगढ़ के जो है पेपर अपलोडेड है वहाँ, एमपी के खुद दो हैं, बिहार का अपलोडेड है। तो ऐसे बीच बीच में जितने भी पेपर आते हैं वहाँ अपलोड होते रहते हैं। आप उन्हें डाउनलोड करो, प्रिंट करो। बहुत सारी चीज़ें हम लोग ऑब्जेक्टिव वैसे ही अपलोड कर देते हैं, उन्हें रेफ़र करो वहाँ। तो इस टाइप से आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिल जाएंगे। ये आपकी बैकबोन है, ये आपको ये हेल्प करते हैं कि आपको क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। और इसका एक बेनिफिट ये भी है, सपोज कोई क्वेश्चन है, Forestry एक्ट है, आप दस बार पढ़ोगे मज़ा नहीं आता, बोरियत होती है, लेकिन उसका जैसे ही आपने क्वेश्चन देखे, अच्छा ये भी आता है, तो इंटरेस्ट क्रिएट हो जाता है उसमें। तो ये आपको लाइफ लाइन दे के चलेंगे। दूसरा है स्टडी मटेरियल। स्टडी मटेरियल के मैं नेक्स्ट स्लाइड में बात करेंगे। दूसरा यहाँ पर फ्री वीडियो जो है वो ऑलरेडी राजस्थान का बैच डाल दिया, भाई देख लो। देखो फ्री की एक लिमिटेशन है, जो सिस्टम चलता है क्लासेस का, वहाँ पर पीछे बैकग्राउंड में दस लोगों के घर चल रहे हैं, तो ये जो दस लोगों की सैलरी है वो कहाँ से आएगी भाई? मोदी जी या मामा जी तो देंगे नहीं, वो आप ही के यहाँ से आनी है। अब वो सैलरी निकालनी है तो ऐसा नहीं होता है कि जो लोग कम से कम डेली चार पांच लोग मैसेज कर देते हैं कि आपने ये डिलीट कर रखे हैं, दे दो भाई। अगर पब्लिश कर देंगे तो ये दस लोग क्या खाएंगे? वो दस लोगों में से पाँच छः लोग तो आप ही में से हैं ना भाई, जो नेक्स्ट मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं बट फाइनेंशियली वायबल नहीं है, तो वो यहाँ पर बैठ करके पढ़ रहे हैं। कंटेंट डेवलपमेंट का काम का मतलब यही है कि जैसे ग्रेजिंग है तो ये बोल रखा है भाई ग्रेजिंग पे पढ़ लो, मेरे पास टाइम नहीं है, मुझे ये पता है कि क्या एरिया के लूप होल है, लेकिन वो ग्रेजिंग के लिए 500 पेज पढ़ सकते हैं। वो चार दिन बैठेंगे और वो निकाल लेंगे कि भाई इंडिया में कौन सा ग्रासलैंड कहाँ पर कहाँ है। चार लोग मिलके बैठेंगे तो ये दो महीने में सिमट जाता है। तो जो फॉल्ट लाइन है अपनी, लूप होल्स हैं, वो यहाँ पर अपन हैंडल कर लेते हैं। तो फ्री वीडियो अवेलेबल है, आप उन्हें वॉच कर सकते हैं। कहने का मतलब ये था, ये ज्ञान इसलिए फैल दिया मैंने कि फ्री वीडियो की भी एक लिमिटेशन है। जब कोई वीडियो मेरे लिए कॉम्पिटिटिव नहीं रहते हम लोगों के लिए एक लेवल तक, तो उसे डाल देते हैं, आप उसे वॉच कर सकते हैं। ये भी इनफ है, बहुत कुछ है इनमें, आप उसे देख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास आप पैसा खर्च कर सकते हैं, आप अपने अटेम्प्ट के लिए इतना रिस्क ले सकते हैं तो आप करिए। लेकिन अगर आप पैसा दे सकते हैं तो मैं यही बोलूँगा, हम लोग पागल नहीं है भाई।
जो एनालाइज करें, कंटेंट बनाएँ, तो बहुत कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको पैड में मिलेगा, फ्री फ्री होता है। एक कहावत है हमारे यहाँ, मुफ्त की गाय के दांत नहीं होते हैं। मैं अपनी खुद की बेइज्जती नहीं कर रहा हूँ, लेकिन रियलिटी वही है। तो आपको स्टडी मटेरियल है, फ्री वीडियो है, उनसे आप काम कर सकते हैं। नेक्स्ट मुद्दा है टेस्ट सीरीज का, प्रैक्टिस का। मार्केट में बुक है, आप उसे लगाइए भाई। आप टेस्ट सीरीज हमारी साइड से फ्री रहती है, ओपन है। अब ऐसा मत समझिए कि वो फ्री रहती है, यूजुअली हम लोग उसका पैसा आप ही लोगों में से, आप अगर पे नहीं कर रहे हैं तो कोई और पे कर रहा है। जिन्होंने कोर्स लिया है उनकी जो पेमेंट है, जो उन्होंने पे किया है हम लोगों को, उसी से जो जिसने टेस्ट पेपर बनाए हैं उसको पेमेंट जाता है। नहीं जाता तो भाई वो मेरे से रह जाता है, फिर मैं बनाऊंगा जितना टाइम मिल पाता है। कभी तीस क्वेश्चन बनेंगे, कभी पैंतीस क्वेश्चन बनेंगे। हो सकता है कि दस क्वेश्चन या आठ टेस्ट पेपर लेने के बाद तीन के बनाने का टाइम नहीं मिल पा रहा, तो टेस्ट सीरीज ठप हो गई। तो ये चीज़ें हो जाती हैं, यानी कि पीछे सर्विस अगर आपको मिलेगी तो जो आपसे पैसे मिल रहा है उसी से ये सर्विस खड़ी होती है। तो रेगुलर अगर पेमेंट में रेगुलरिटी है तो सर्विस बची रहती है। इधर कुछ भी झेल झोल होता है तो फिर ये चीज़ें गड़बड़ा जाती हैं। ये है। अब मेन मुद्दा है स्टडी मटेरियल का। देखो भाई, अगर आप हिंदी में हैं तो हिंदी के पास कोई ऑप्शन है नहीं। हिंदी में ये दो बुक हैं, लेकिन मेरे लिए, मेरे हिसाब से तो ये केवल बकलोली है, कोई फ़ायदा नहीं है इनका। ये तो भाई लेना भी मत। ये रिटन एग्ज़ाम के हिसाब से इससे आईएफएस का काम नहीं चलता है, आप कहाँ से काम चला लोगे। ये दो बुक हैं, ठीक है, ये थोड़ी ल्यूसेंट टाइप की हो जाती है, मुझे ये झलती नहीं है लाइन टू लाइन। दूसरा क्या है कि ये जिस बालक ने लिखी है, जैसे हम लोग ग्रेजुएशन करते हैं चार साल, तो ग्रेजुएशन के टाइम पे जो भी बुक पढ़ी, सपोज फॉरेस्ट मेंसुरेशन के लिए ए एन चतुर्वेदी पढ़ी, जो भी पढ़ रहे हैं उसे लाइन टू लाइन लिखते गए। वो जब फाइनल हो गई, मैंने मास्टर ज्वाइन कर लिया तो उस बुक को यहाँ पब्लिश कर दिया। तो ये बुक उस टाइप की टाइम पास जुगाड़ है। इस बालक का खुद का जेआरएफ नहीं निकला है, वो तुम लोगों का जेआरएफ नहीं निकलवा पाएगा। लेकिन बस ये है कि भाई ये बोल सकते हो कि एक लेवल से ज़्यादा ऑथर की बुराई मत करो, एक वो वैसा टाइम पास है तो मैं बोल दूंगा कि भाई कम पेज है, सस्ती पड़ती है, तो जिन्हें पढ़ना है वो इससे पढ़ लें। बस ये ल्यूसेंट टाइप की है तो मुझे नहीं झलती है, आप अपने हिसाब से देख लो। ये गूगल बुक में मिल जाएगी, गूगल बुक में यूनिवर्सल Forestry डालोगे इसके कुछ पेज मिल जाएंगे, आप उसे पढ़ो, अच्छी लगती है तो आप इसे खरीद लो, नहीं लगती है तो छोड़ सकते हो। दूसरी है अशोक कुमार, ये ठीक है, थोड़ी थ्योरेटिकल है, झेल तो ये भी हो जाती है लेकिन ठीक है।
काम चल जाता है इसके साथ। तो आप इसे पढ़ सकते हो। ये भी सर्वगुण संपन्न नहीं है, लेकिन और कोई अल्टरनेटिव नहीं है जो मैं ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम के लिए आपको बता सकूँ। मार्केट में और कोई बुक है नहीं, जो कुछ बीच में चिल्लर आ जाती हैं, कोई एमएससी कर रहा है उसने निकाल दिया, ये बच्चे जो निकाल देते हैं वो उनका कोई मतलब नहीं है, किसी को कुछ पता होता नहीं है, बस कुछ भी जो उन्होंने पढ़ा उसको जो एनालाइज किया उसे दे देते हैं। कुछ तो भाई इतने भयंकर वाले होते हैं कि जो अपनी क्लासेस के नोट्स हैं, एक ने कर रखा है भाई, क्लासेस के नोट्स हैं, उसी का डाटा उठा करके उसने बुक छाप मारी है और वो मुझे ही रेफ़र करता है कि भाई सर हमने ये बुक लिखी है, मैं कंटेंट डेवलपमेंट का काम करना चाहता हूँ, ये मेरी बुक पब्लिश है। ऐसा इसलिए होता है कि मुझे कैसे दिवा स्वप्न नहीं आ रहा होता है, लेकिन होता क्या है जैसे कि आप अपने नोट्स पढ़ोगे जनरल Forestry, उसमें बॉटनी ये क्या बोलते हैं Hornbill जो है B N H S Bombay natural history society कब बनी, 1883, उसका Forestry से कोई रिलेशन नहीं है। लेकिन क्योंकि मेरे टाइम पे मेरे जो टीचर थे उन्होंने एक एग्ज़ाम दिया था, महाराष्ट्र का था, आर एफ ओ का एग्ज़ाम दिया था, तो उस एग्ज़ाम में वो क्वेश्चन पूछा गया था, तो वो मुझे याद रह गया। तो जब आपके नोट्स बना रहे थे तो मैंने उसे ऐड कर दिया, क्योंकि उसका Forestry के जितने भी बुक्स हैं उनमें दूर दूर तक कोई रिलेशन नहीं है। लेकिन सामने वाला जब जो मैं लिख रहा हूँ उसी की सीधी copy paste copy paste linear मिल जाए तो क्या बोला जाए। कुछ लोग तो इतने भयंकर होते हैं कि नीचे के पेज नंबर भी नहीं बदलते, सेम कलर, तो भाई कुछ नहीं किया जा सकता। तो ऐसी चिल्लर को छोड़ दो, कोई फ़ायदा नहीं है, ये बहुत है, इन्हें आप रेफ़र कर सकते हो। वीडियो के लिए भाई ये है कि आप कई बार बोलते हैं कि क्लियर नहीं दिख रहा है इसमें से, तो आप वहाँ प्ले लिस्ट में जाइए, आपको प्रॉपर वे में प्ले लिस्ट है, उस प्ले लिस्ट में जैसे राजस्थान की प्ले लिस्ट में जाओगे तो उसमें सीधे सीधे वीडियो मिल जाएंगे आपको, वन बाय वन आप वॉच कर सकते हो। आपकी जो क्लासेस होंगी अभी हाल फिलहाल में हम लोग अगले दस दिन वो यूट्यूब के थ्रू लेंगे, लेकिन आगे यूट्यूब पे नहीं लेंगे भाई। उसके पीछे रीज़न ये है कि यूट्यूब की अपनी इशू है, सीधी सी बात है, कुल मिला के ये चीज़ें कॉमर्शियल हैं। अगर नंबर ऑफ़ एस्पिरेंट्स ज़्यादा होते हैं तो पर यूनिट जो हमारा रनिंग कॉस्ट है वो डाउन हो जाता है, तो हम आपको फ़ी कम कर लेते हैं। अगर वो फ़ी कम, कैंडिडेट बहुत कम है तो फिर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है, तो हमें फ़ी बढ़ानी पड़ती है। यूट्यूब के साथ उसकी कुछ अपने लूप होल्स हैं, हम एक लेवल से किसी की लाइफ बर्बाद नहीं कर सकते कि उसने वीडियो डाउनलोड कर लिया, केस फाइल कर दो, निपटा दो उसे। ये चलनी चरी के काम में फंसते नहीं हैं, हालांकि लोग करते हैं, बट तो आपको यूट्यूब अगले दस बारह दिन के लिए रहेगा, इसके बाद आपको ऐप पे शिफ्ट कर दिया जाएगा।
तो कुल मिला के ये है कि Forestry में कितना पढ़ना चाहिए, बेसिक आइडिया आपको मैं बता चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ आप में से बहुत सारे के पास तो मेरे पहले से ही जो जीरोक्स कर रखा है लोगों ने वो ही पढ़ रखी होगी, तो एक बेसिक आइडिया आ गया कि कोर्स करेक्शन कहाँ तक करने की ज़रूरत है। फोर्टी क्वेश्चन आएँगे तो आपको एक लेवल तक जाना है, लेकिन किसी में पीएचडी करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप उसमें घुस जाओ, वुड साइंस में इतना आ गया इतना आ गया तो ये कर लो। मेरा अनुमान ये है अगर रफली केवल कोर Forestry के क्वेश्चन पकड़े जाएँ तो हम लोग बोल सकते हैं कि फोर्टी के आसपास क्वेश्चन आए हैं Forestry से, और हम लोग लगभग थर्टी के आसपास पे कवर कर लिया है। अदर चीज़ों को छोड़ दिया जाए, थर्टी फोर को शायद हम लोगों ने कवर किया था, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन बढ़ गए थे वो अदर वाले पार्ट। तो थर्टी मतलब पचहत्तर परसेंट अपना ठीक है, या थर्टी वन थर्टी टू के आसपास जा सकता है, क्योंकि जो क्वेश्चन आउटसाइडर थे वही अपने कवर नहीं किए, वही ज़्यादा छूट रहे थे अपने। अब मुद्दा आता है कि क्लासेस में अगर आप सपोज ज्वाइन करते हैं, आपका प्लानिंग है, आपने कसम खा ली है कि नहीं भाई हमें तो ज्वाइन करना है, हमें दिमाग का अपना दही नहीं करवाना है। मैं आपसे फिर यही बोलूँगा, अगर आपकी फाइनेंशियल हर्डल नहीं है, आप देखो ये अटेम्प्ट जो है वो दो दो चार चार हज़ार रुपये बर्बाद नहीं किए जाते हैं स्टेट में। इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि भाई मेरा कॉमर्शियल इंटरेस्ट है, ये चिल्लर बनती है स्टेटों की, वैसे भी आईएफएस वगैरह वाले जो दे देते हैं उससे तुम्हारी क्लासेस चलती हैं। एमपी स्टेट वालों से तो गुजरात वाले अच्छा पैसा देते हैं। आपका जो है पिछले साल का जो प्रोजेक्ट था, जो जो आपको चैट सपोर्ट दे रहा था, उसकी सैलरी जीपीएससी वालों ने भरी है भाई। तो आप ऐसा समझ सकते हो कि आप लोगों से जो प्रॉफिट है वो बहुत कम हो जाता है। जो आप पे करते हैं उसमें अठारह परसेंट जी एस टी चली जाती है, प्लस फिर बीच के बैकग्राउंड के रनिंग कॉस्ट इतने ज़्यादा है कि पर कैंडिडेट जो है एवरेज जो प्रॉफिट होता है डेढ़ सौ दो सौ रुपये के आसपास रहता है। उसमें भी कुछ लोग कसम खा लेते हैं कि भाई हम मैं तो मर जाऊंगा, मुझे भाई आत्महत्या कर लूँगा, भाई कम कर दो, डिस्काउंट कर दो। तो वो उसमें भी वो कई बार सामने सिर पे पड़ जाता सुबह शाम, तो भाई चल ले भाई पाँच दस जो सौ रुपये है कम कर ले मर भाई। तो वो चीज़ें वैसे नहीं चल पाती हैं। तो अगर आपके पास इतना बड़ा इशू नहीं है और आप सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको क्लास ज्वाइन कर लेनी चाहिए। अगर आप अटेम्प्ट को जस्ट एज ए चलो ठीक है कोई बात नहीं कर लेंगे, तो फिर कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं, पहले से ही इतनी सारी चीज़ें हैं, उन्हें वाच कर लो, वो भी बहुत है।
अब मुद्दा है कि क्लासेस अगर आप ज्वाइन करते हैं तो हम लोग क्या प्रोवाइड करेंगे। बेसिकली आपको पता है, एक तो स्टडी मटेरियल है, दूसरा क्लासेस हैं और तीसरा इम्पोर्टेंट है भाई चैट सपोर्ट। ये अगर आप क्लास ले रहे हैं तब भी आपको प्रोवाइड होती है, स्टडी मटेरियल ले रहे हैं तब भी आपको प्रोवाइड होती है। ये चैट सपोर्ट इस केस में दिया जाएगा कि अगर आपको कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है तो हम देंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप स्टडी मटेरियल की जीरोक्स मार लो और जो ऑब्जेक्टिव हैं वो हमसे पूछो। यहाँ पर भाई जो पर्सन आपको यहाँ चैट सपोर्ट के लिए बैठा है उसकी सैलरी आपकी यहाँ के ऑब्जेक्टिव भी पे करते हैं, मेनली वही करते हैं, वीडियो वाला एक लेवल है उसका केवल। तो स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन अगर आप पूछोगे तो स्टडी मटेरियल वाला नहीं बताएगा, सिस्टम से फॉरवर्ड नहीं हो पाते क्वेश्चन। तो आप ये उम्मीद ना करें कि आप केवल उसका करके स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन पूछते रहेंगे और हम बताएंगे, और अगर नहीं बता पाते हैं तो आप लोग गले आएंगे कि क्या हमने पे किया, हमारे पैसों का मतलब नहीं है। भाई देखो, मतलब है, चीज़ें चलती हैं, लेकिन दिक्कत वही होती है कि सामने वाले की सैलरी निकालना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। कई बार Forestry के लिए जैसे छत्तीसगढ़ वालों का था उनके साथ भी ये, तो राजस्थान वालों से जो कमाया था वो छत्तीसगढ़ वालों को लगा दिया। तो ये चीज़ें ना हो तो वो वही है कि वो सामने वाले की सैलरी निकालनी होती है कुल मिला के। हम लोग ये धर्मदान पे नहीं बैठे हैं कि एमपी वालों के लिए आईएफएस वालों की सैलरी जो है वो एमपी वालों के लिए लगा देंगे। आप अपने प्रोजेक्ट को खुद हैंडल करेंगे। सेकंड थिंग, अब ये मुद्दा रहा अपनी स्टडी मटेरियल के बारे में कि क्या रहने वाला है इस बार का स्टडी मटेरियल। स्टडी मटेरियल हम लोग तीन एरिया के प्रोवाइड करवाएंगे, Forestry है, ट्राइबोलॉजी है और एनवायरनमेंट इकोलॉजी वाला पार्ट है। ये इस बार हिंदी इंग्लिश में दोनों में प्रोवाइड करवाएंगे। ये भी हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा और ये केवल इंग्लिश में रहेगा। उसे हम लोग अभी हिंदी के में नहीं है क्योंकि हिंदी में आपके पास पहले से काफ़ी रिसोर्सेज हैं और हम लोग खुद नहीं चाहते हैं कि अपना पैसा बर्बाद करें इसमें और आप जीरोक्स मारो। छोड़ दो भाई, क्यों बर्बाद करें भाई। चार आदमी लगेंगे, दो महीने में करेंगे, हमारे ढाई तीन लाख वैसे ही बर्बाद हो जाते हैं। तो ये तो हम लोग पहले से प्लान कर रहे हैं। आपके पास मार्केट में पहले से इंग्लिश के सोर्सेस हैं, हिंदी में सोर्सेस हैं, आप पढ़ लो वहाँ से। Forestry में हिंदी का नहीं है, माथा पच्ची हो रखी है, इसलिए इसका कोशिश कर रहे हैं इस बार। तो हिंदी जो है आपको वो मिलेगा तीस अगस्त तक, लेकिन ध्यान रहे हिंदी का रजिस्ट्रेशन आपको पहले करवा लिया जाएगा और केवल लिमिटेड कॉपी ही दी जाएंगी। हम लोग एक लेवल से ज़्यादा हिंदी नहीं देने वाले हैं।
जो है ऐसा नहीं है कि आते जाओ हम देते जाएं, पहले रजिस्ट्रेशन होगा, जो पे करेंगे केवल उन्हीं को देंगे, और जो रजिस्टर्ड है कॉपी जो है वो पर्टिकुलरली वाटर मार्क आएंगे, तो जीरोक्स अगर कोई करते पाया जाता है तो फिर वही हम लोग आगे सपोर्ट नहीं करने वाले उसे। तो आप पायरेसी अगर करते हैं तो आप अपनी रिस्क पे करिए, उसको फिर हमें सपोर्ट देना, भाई हम अपने पैरों पे क्यों कुल्हाड़ी मारें। हिंदी इंग्लिश वाले हैं दोनों में रहेगी। ये स्टडी मटेरियल लगभग साढ़े पाँच सौ पेज का, अभी हमारा एक्सपेक्टेशन है साढ़े पाँच सौ पेज का, थोड़ा बहुत ऊपर जा सकता है अगर ज़्यादा गया और हमारी कॉमर्शियल, क्योंकि इनमें प्रॉफिट मार्जिन बिल्कुल वो दो दो सौ चार चार सौ रुपये वाला होता है, तो अगर पता पड़ रहा कि हमारे लिए लीथल हो रहा है, क्योंकि ये तो मैंने आपको बोल दिया, लेकिन मार्केट में प्रिंटिंग के रेट इंक्रीज हो जाते हैं, इंक रेट इंक्रीज हो जाते हैं, ऑफसेट प्रिंटिंग के रेट बढ़ जाते हैं। तो अगर ये बढ़ जाता है तो फिर कुछ पार्ट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में दे दिया जाएगा। हालांकि थ्योरी जो है वो कलर प्रिंटेड फॉर्मेट में आपको दी जाएगी, और जो एमसीक्यू है वो 300 पेज के आसपास हैं, जो ब्लैक, ब्लैक एंड वाइट आपको जीरोक्स पकड़ा दी जाएगी। तो ये टोटल जो है लगभग आपको साढ़े आठ सौ पेज का है, ये मोर देन इनफ है। इससे ज़्यादा डिटेल में करवाना हमें, मुझे कुछ नहीं आता, 2000 पेज की दे दूंगा, बस सैलरी वो जो है ना फीस ज़्यादा बढ़ा के दे देना। तो मुद्दा वही है कि आप लोग एक लिमिट से ज़्यादा पैसे नहीं दोगे और मैं भी यहाँ से दे दूँगा तो आपको रिवाइज करना, पढ़ना, उसे इम्प्लीमेंट करना वो पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो ये मोर देन इनफ है। ट्राइबोलॉजी है वो लगभग 50 पेज की अपनी ब्लैक एंड वाइट जीरोक्स मिलेगी आपको, और 10 पेज की ऑब्जेक्टिव, तो ये 60 पेज ये कवर कर लेता है। इन्वायरमेंटल साइंस है, ये भी ब्लैक एंड वाइट में ही देंगे, या हो सकता है ये पीडीएफ में भी दे दें। तो साढ़े चार सौ पेज ये है, 300 पेज की ऑब्जेक्टिव है, तो ये साढ़े सात सौ पेज है। टोटल आपका मटेरियल बनता है साढ़े सोलह सौ पेज का। ये मोर देन इनफ मटेरियल है, इससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर क्वेश्चन बाहर जा रहा है तो जाने दो। इन्वायरमेंट के जो एमसीक्यू है ये 400 प्लस क्वेश्चंस पेपर हैं, उनको बनाया गया है, क्योंकि सिविल है, इसमें भी सिविल के क्वेश्चन भी है। ये जो है ये इसके इनकी ट्राइबोलॉजी तो इससे भी जोड़ा रखा है, तो ट्राइबोलॉजी में भी 400 के क्वेश्चन है। ये 80 प्लस क्वेश्चन पेपर है, उनकी Forestry है। प्लस इसमें भी ऐसा है कि बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जिनसे क्वेश्चन आए हैं, बट पहले हमारे टाइम पे आए हैं, अभी पेपर उतने ज़्यादा है नहीं। ये भी अगर 200 300 होते Forestry के तो बोल सकते थे, अभी नहीं है। तो हमें पता है कि उस एरिया के क्वेश्चन आते हैं, तो वो क्वेश्चन भी ऐड किए जा रहे हैं इस बार। तो इस टाइप से ये अपना साढ़े सोलह सौ पेज का मटेरियल बन जाएगा। दूसरा है स्टडी मटेरियल में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ऊपर लिख रखा है। अभी आपको जो मटेरियल है इंग्लिश वालों को मिलेगा 15 अगस्त को आपको पार्सल मिल जाएगा, और हिंदी वालों को 30 अगस्त को मिलेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि मटेरियल पहले प्रिपेयर किया जा रहा है इंग्लिश में, फिर उसे ट्रांसलेट किया जाएगा हिंदी में, तो ये टाइम का खा जाता है।
तो ये तीस के बाद आसपास मिल जाएगा आपको। फिर भी टाइम है, आपको जो क्लासेस हो रही होंगी उसकी ppt मिलती जाएंगी, आप रिवाइज कर सकते हो। तो तीस अगस्त तक जैसे ही मिलता है आप आराम से आगे बढ़ सकते हो। मुद्दा है ऑनलाइन क्लास रहेगी ऑफलाइन, तो भाई ऑफलाइन के खर्चे बहुत ज़्यादा हैं, डुबा देते हो आप लोग। पहले भी एक बार कोशिश कर चुके थे तो लंका लग गई थी। इसका रिजल्ट ये है कि अभी हमारी प्लानिंग है वो ऑनलाइन ही है। ऑफलाइन के लिए ग्वालियर में देखा जा रहा है, अगले दो तीन दिन में आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और अगर ऑफलाइन होता है तो यहाँ पर लगभग हम लोग फिफ्टी या सिक्सटी स्टूडेंट, वो जो भी होगा सीट वहाँ पोजीशन वो फिक्स रहेगी। आपसे पहले रजिस्ट्रेशन करवा लिया जाएगा, उसके लिए तीन चार दिन में आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, क्योंकि उसमें जो स्ट्रक्चर है उसकी एक लिमिटेशन है सीट्स की, तो केवल वही रहेगी। फिर उसमें बस यही है कि पढ़ाने का तो खर्चा मेरा जो रहेगा वही सेम ही रहेगा, लेकिन जो ऑफलाइन में जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे जो हमारा खर्चा इन्वेस्टमेंट होगा, सपोज उसका रेंट है, रनिंग कॉस्ट है, एसी चल रहा है, लाइट चल रही है, तो उसके हिसाब से जो भी खर्चा उसे देना होगा वो सपोज फिफ्टी सीट है, सिक्सटी सीट है, तो वो फिफ्टी सिक्सटी पे बांट करके आप लोगों से वसूल कर लिया जाएगा। सब्जेक्ट मीडियम पढ़ाने का जो क्लास है Forestry, तो जैसी अभी बता रहा हूँ वैसे ही एक हिंदी में बोल रहा हूँ, पीछे इंग्लिश में लिखा है, यही चलेगा, बाइलिंगुअल ही रहेगी। ड्यूरेशन लगभग साठ घंटे में आपकी एक पूरी क्लास कवर हो जाएगी। कुछ एरिया है जिन्हें एक्सप्लोर और करेंगे तो ये ड्यूरेशन सिक्सटी घंटे के आसपास हो जाएगा। यूट्यूब और ऐप इनिशियल चौदह पंद्रह दिन यूट्यूब पर रहेगा, फिर हम लोग ऐप पे शिफ्ट हो जाएंगे। ट्राइबोलॉजी है, ये भी बाइलिंगुअल है, तीस, भाई ट्राइबोलॉजी तीस घंटे बहुत हो रखी है, ये दस घंटे से ज़्यादा की नहीं है, पाँच दस घंटे की है मुश्किल से। तीस घंटे ये एनवायरनमेंट की है, ये मुश्किल से फाइव आवर के आसपास ट्राइबोलॉजी मान लीजिए। ट्राइबोलॉजी जो है प्रतीक सर पढ़ाएंगे तो वही ये ट्राइबोलॉजी और एनवायरनमेंट है, वो दोनों पार्ट वो कवर करेंगे। हो सकता है ट्राइबोलॉजी का कुछ पार्ट मैं कवर कर दूँ, एनवायरनमेंट पूरा वही दिख रहा है। यूट्यूब पे वीडियो की कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती है, क्लाउड स्टोरेज मुफ्त का मिल जाता है, इसलिए आपको यूट्यूब के थ्रू देते थे क्योंकि वो हमें भी फ्री पड़ रहा है। लेकिन वही है कि लोग डाउनलोड कर लेते हैं दुनिया भर के तरीके से, फिर उसे पेन ड्राइव में चार चार सौ पाँच पाँच सौ रुपये में बेचते हैं, तो फिर उसकी लंका लगती है। इसलिए फिर भाई हम लोग ऐप पे आ रहे हैं, और ऐप जो है वो वन ईयर की वारंट, वन ईयर की लिमिट के साथ आ रहा है। हालांकि कोशिश ये कर रहे हैं कि अगर टू ईयर की हो जाती है तो ठीक है, टू ईयर की हम लोग लेके चल रहे हैं, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा बहुत एक्सटेंशन लेके उसे टू ईयर कर लेंगे।
या हो सकता है आप लोगों से एक बार वन ईयर मिल जाए, तो या तो जब लंबा होता है तो उनसे बोल देते हैं तो कई बार एक्सटेंशन इजीली मिल जाता है, अदरवाइज़ दो चार सौ रुपये शायद एक्स्ट्रा हो सकता है तो उससे एक्सटेंशन वो मिल जाता है इजीली। तो देखा जाएगा उसका क्या करना है। बैच एक अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा और आपको थर्टी सितंबर तक ख़त्म हो जाएगा, सॉरी मतलब थर्टी सितंबर तक एंड, तो दो मंथ यानी कि सिक्सटी डे लग जाएगा। ये जो टू ईयर का बोल रहा हूँ, इसमें एक ऑप्शन ये भी है कि आपको वन ईयर का दे दिया जाए, जैसे कि ऐप वाले जो देते हैं हमें। फिर वन ईयर जब कंप्लीट हो जाए तो ये सारे वीडियो को यूट्यूब पे अपलोड करके आप सबको एक्सेस दे दिया जाए, वो यूट्यूब प्राइवेट के थ्रू। तो इस टाइप से किया जा सकता है, क्योंकि उसमें क्या कि फिर वो हमारे लिए भी लॉस नहीं है, वन ईयर हो चुका है और आप इजीली दे सकते हैं। तो इसलिए हम लोग आपको मान के चल रहा है कि हम लोग आपको टू ईयर का प्रोवाइड करवा देंगे। तो ये रहा इसके। नेक्स्ट है चैट सपोर्ट, मैंने आपसे वही बोला, क्लास जो है, वीडियो है, नोट्स है, ये सारी चीज़ें आप इधर उधर से कर सकते हो, लेकिन चैट सपोर्ट आपको नहीं मिल पाएगा इधर उधर से सेल्फ में। तो ये छोटी छोटी सी जो गलतियां हैं वो आपको लीथल कर देती है। मैंने आपसे वही फिर वही बोला कि दो दो चार चार हज़ार में आप अपनी ज़िंदगी दाव पे मत लगाइए। ये मैं अपनी रिस्पेक्ट में नहीं बोल रहा हूँ, आप कोई भी क्लास कर रहे हो, अगर आपका मेंस निकला, प्रीलिम निकला है, घर वालों से लीजिए, साइकिल बेचनी पड़ेगी ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन जो भी जहाँ भी आपको टेस्ट सीरीज मिल रही, क्लास मिल रही, आप ज्वाइन करो, कवर करो उसे। ज़्यादातर के सिलेक्शन वही लोगों के होते हैं जो ज्वाइन करते हैं, अपना काम करते हैं, पढ़ते हैं और सीट लेकर के निकल जाते हैं। पिछले तीन चार साल से ये देख रहा हूँ, ये वो जो बच्चे जो क्लास लेके उसके बेचने में इंटरेस्टेड हैं, वो एक्चुअली केवल ये मार्केट का ही काम कर पाते हैं ज़िंदगी में, उससे आगे नहीं, क्योंकि उनका टाइम खोटी ये फालतू के काम में ज़्यादा होता है। टेस्ट सीरीज आपको ऐप के थ्रू अवेलेबल करवा दी जाएगी, उसको थोड़ा बाद में शेड्यूल आएगा, कम से कम एक लेवल तक सिलेबस कवर हो जाए जिससे टेस्ट पेपर ले सकें, तब वो कराना बेटर है। अब मुद्दा आता है अपनी फ़ी स्ट्रक्चर का। Forestry का है, स्टडी मटेरियल लेना है, हिंदी या इंग्लिश अलग अलग रख रहे थे, हिंदी का थोड़ा ज़्यादा जा रहा था बट फाइनली यही कर दिया, चलो बत्तीस सौ में दे देंगे। क्लास है उसकी पाँच हज़ार रहेगी और दोनों अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको साढ़े सात हज़ार में मिल जाएंगे। ट्राइबोलॉजी और एनवायरनमेंट है, ये सेम पैटर्न पे है, ये साथ में जोड़ रखा है। इनका ये रहेगा कि ट्राइबोलॉजी के लगभग हमें बारह सौ पचास पड़ता है। क्लास जो ऑनलाइन है, क्योंकि ये इस हिसाब से है, फर्स्ट बैच है इनका, तो एक्सपीरियंस का भी थोड़ा इशू हो सकता है। सेकंड ये है कि एनवायरनमेंट की यहाँ वास्टनेस है, प्रीलिम वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं, मेंस वाले भी कर रहे हैं, सिविल है, अदर एरिया भी है, तो इस वजह से इनका पर यूनिट जो है कॉस्ट वो गिर जाता है हमारा। तो यहाँ हम लोग इसे वन थाउजेंड में प्रोवाइड करवा देंगे। स्टडी मटेरियल और ये दोनों ले रहे हैं, तो जैसे स्टडी मटेरियल आपको बारह सौ पचास में कर रखा है और ये हज़ार में, तो ये दोनों हम लोग दो हज़ार में दे देंगे, स्टडी मटेरियल प्लस क्लास। यहाँ स्टडी मटेरियल आपको ब्लैक एंड वाइट कॉपी में दिया जाएगा और क्लास का आपको पता ही है। अगर आप पूरा ही ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको नाइन थाउजेंड पड़ेगा पूरा। इसमें आपके courier charge, GST, courier packaging, shipping charges वो सभी हैं। और ये फ़ी स्ट्रक्चर जो है, हमारा अनुमान है कि ये दो सितंबर तक हम लोग इसे लगा सकते हैं, वैलिड टिल टू सितंबर, जो कि करंट प्राइस है उसके अकॉर्डिंग। फ्यूचर का नहीं पता है क्योंकि मार्केट में फ्लक्चुएशन आ जाते हैं, प्रिंटिंग वाला है नहीं कर रहा है तो भाई मैं कहाँ से दे दूँ। या तो ऐसा है कि मैं आपसे बारह हज़ार की फ़ीस लूँ, प्रॉफिट मार्जिन हमारा तीन हज़ार है तो दो चार सौ रुपये ऊपर नीचे होता है, हम लोग हैंडल कर लेंगे। लेकिन अगर प्रॉफिट मार्जिन ही तीन सौ चार सौ रुपये का है तो फिर ये करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। सेकंड थिंग, इस पे भी हो हल्ला मचा सकते हैं कि फ़ीस आपने बढ़ा दी है, साढ़े सात कर दी है, पाँच हज़ार की जगह आपने पचास परसेंट बढ़ा दिया है, तो भाई उसके पीछे दो रीज़न है। <clears throat> साढ़े सात कम कर दिया, हम लोग Forestry की नौ लेने वाले थे। आप में से कई लोगों को बोल दिया होगा कि इसकी फ़ीस आठ हज़ार होगी। रीज़न ये है कि फर्स्ट आपकी जो स्ट्रेंथ है वो लगभग हाफ हो गई है, बारह सौ के आसपास है, बत्तीस सौ थे, बारह सौ है, तो इसमें हज़ार लोग होंगे सीरियस प्लेयर करने जो एग्ज़ाम देंगे, और मुश्किल से दो सौ तीन सौ लोग होंगे जो सीरियस प्लेयर हैं। तो ये जो स्ट्रेंथ है जो बटेगा वो दो सौ ढाई सौ है, उनमें से सत्तर अस्सी लोग होंगे या सौ लोग होंगे जो क्लास ज्वाइन करेंगे। तो सीरियस प्लेयर जो है उनका कम है, तो इस चक्कर में एक तो ये बढ़ जाता है। दूसरा है आपके कंटेंट का साइज बढ़ रहा है, Forestry में ही बढ़ रहा है। और थर्ड इशू है, आप में से बहुत सारे लोगों ने पिछले साल क्लास ज्वाइन की थी या आपके फ्रेंड सर्कल में ज्वाइन की होगी, तो उन्हें बेटर तरीके से पता होगा कि जो क्लास है किसी को मटेरियल टाइम पे नहीं मिल पा रहा है, कोई मैसेज कर रहा है तो उसे चैट सपोर्ट समय रहते नहीं मिल पा रहा है, क्लास में इरेगुलरिटी आ रही है। ये सारी चीज़ें क्यों होती हैं? क्योंकि जब आपसे फ़ीस कम ली जाती है तो जो बैकअप सपोर्ट है उसे एक लेवल से ज़्यादा नहीं बढ़ा पाते हैं। वो नहीं होगा तो भाई जो भी है ओवरलोडिंग सिस्टम में होगा तो फिर किसी को कुछ मिल रहा है, किसी को नहीं हो रहा है। जैसे मैंने आपसे बोला ग्रेजिंग वाले हैं, वाटर साइड वाले हैं, ये दोनों क्वेश्चन क्यों छूटे? क्योंकि बैकअप नहीं था उनका, पता है क्या छूट रहा है लेकिन टाइम नहीं है उसे करने का। तो अगर बैकग्राउंड स्टाफ जो है जो ऑलरेडी बढ़ा दिए गए हैं चार लोगों को, तो जो बैकग्राउंड स्टाफ बढ़ेगा तो भाई खर्चा बढ़ जाता है हमारा।
एक को बालक को जिसे इनिशियल फ़ेज़ में हम लोग अठारह हज़ार दे रहे हैं सिक्स मंथ के लिए, अठारह निकालने के लिए अठारह उसके है, प्लस उसकी जीएसटी है, प्लस जब वो यहाँ काम करता है तो लगभग चार पाँच हज़ार पर यूनिट हमारा बेसिक खर्चा हो जाता है उसके ऊपर। तो वो एक बालक हमें जिसे अठारह देते हैं वो तीस वैसे ही पड़ता है। चार होगा एक लाख बीस हज़ार का मंथली इनकी होगा। ये तो स्टार्टिंग के सिक्स मंथ के लिए है, सिक्स मंथ बाद काम थोड़ी करते रहेंगे वो, अठारह में वो भाग जाएँगे तो पेमेंट बढ़ाना पड़ता है। तो ये सारे जो हैं वो बैकग्राउंड रनिंग कॉस्ट हैं। मुझे पता है कि इसमें कवर नहीं होंगे, इसलिए मैंने आपसे बोल रखा है कि ये दो सितंबर तक है। आप इससे पहले ज्वाइन कर लेते हैं तो ये चल जाएगा। अगर बैकग्राउंड कॉस्ट जो है वो बढ़ जाता है तो फिर हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है। सेकंड थिंग, दो सितंबर के बाद अगर इमरजेंसी पड़ती है तो हम लोग शायद स्टडी मटेरियल के प्राइस में इंक्रीज कर सकते हैं। क्लास कंप्लीट हो चुकी होंगी तो उसमें कोई इशू रहेगा नहीं। मेन इशू रहता है चैट सपोर्ट का। चैट सपोर्ट हम लोग ये कंसीडर करके चलते हैं कि आपका एग्ज़ाम फोर्थ दिसंबर को है और हम लोग फोर्थ दिसंबर तक आपको चैट सपोर्ट देंगे। ये सारी जो कैलकुलेशन है वो आपके फोर्थ दिसंबर को फाइनल डेट मान के करे गए हैं, जिसमें टेस्ट सीरीज आपको फ्री रहेगी। अगर ये आपका एग्ज़ाम एक्सटेंड हो जाता है तो जो सब्सक्राइबर है उन्हें तो चैट सपोर्ट मिलता रहेगा, लेकिन जो बीच में कुछ आ जाते हैं तो ऐसे लोगों को भाई कंसीडर नहीं किया जाएगा। तो ये देख लो। अब मुद्दा आता है ज्वाइन कैसे करना है। ये नंबर है, व्हाट्सएप है, टेलीग्राम दोनों पे ही एक्टिव है। आप, आपकी जो डिटेल्स हैं उन्हें इस नंबर पर व्हाट्सएप पे टेलीग्राम पे शेयर कर दीजिए। आपका जो पेमेंट के मेथड है, PhonePe, Google Pay, UPI ID, bank, NEFT, RTGS, उनके थ्रू कर सकते हैं। ऐप जैसी एक्टिव हो जाएगा तो फिर तो ऐप में पेमेंट के मेथड सीधे आ जाते हैं, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। आपको ये कर देना है, पेमेंट करके उसका स्नैपशॉट शेयर करके आपको इसी व्हाट्सएप टेलीग्राम पे जहाँ आपने डिटेल शेयर की वहीं पे आपको पेमेंट डिटेल शेयर कर देनी है। शेयर करके हमारी साइड से रिस्पॉन्स आ जाएगा आपको और नेक्स्ट थ्री आवर में आपकी आईडी एक्टिव कर दी जाती है। ये वो डिटेल है जो आपको शेयर करनी है। आपका नाम, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपकी जीमेल आईडी जिसे आप नॉर्मली यूट्यूब में लॉगिन करते समय यूज़ करते हैं, किस एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, क्योंकि ये आपको कन्फ्यूज़न नहीं है लेकिन हमारे एंड पे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है इसमें। तो आप यहाँ पर सीधा लिखेंगे M P P S C forest forest twenty twenty one या ट्वेंटी ट्वेंटी टू, प्लस आपका कुरियर एड्रेस जिसके साथ आप पिन कोड भी लगाएं। भाई कई बार लोग पिन कोड नहीं देते हैं। नेम, स्टेट का नेम आप कंसीडर कर सकते हैं। अगर आप एमपी से ही हैं तो कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन अगर आप एमपी से बाहर हैं तो नाम ज़रूरत है। वैसे इसलिए मैं बोलूँगा आप स्टेट मेंशन करते जाइए, क्योंकि कई बार लोकल के एरिया पता नहीं पड़ते हैं। तो आप ये डिटेल इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे जो भी आप यूज़ करते हैं वहाँ शेयर कर देंगे और हमारी साइड से एक्टिव कर दिया जाता है। ये पेमेंट के मेथड्स हैं, किसी पर भी पेमेंट कर दो, स्कैन करके पे कर दो, काम हो जाता है। चैट सपोर्ट कैसे मिलेगा? हम लोग व्हाट्सएप पे और टेलीग्राम पे पेड ग्रुप बनाते हैं। पेड ग्रुप इसलिए क्योंकि जब वहाँ पर आप आते हैं तो आपको वहाँ कंपटीशन की फीलिंग आती है। बच्चे पढ़ रहे होते हैं, कोई कुछ पूछ रहा होता है, तो वहाँ पर एक तो हमारे लिए पॉजिटिव ये है कि हमें एक को रिस्पॉन्ड करते हैं, वो रिमेनिंग को पता पड़ जाता है कि अच्छा ये इशू है, इसको ये आंसर दिया गया। तो बिना पूछे ही आपको रिप्लाई मिलते रहते हैं, आपको इंटरेस्ट आ जाता है Forestry में। सेकंड, आपको ये पता होता है कि कौन कहाँ पर क्या पढ़ रहा है, तो क्योंकि ऑनलाइन के केस में कंपटीशन की फीलिंग आना वो मुश्किल हो जाता है। सो आपको वहाँ पर एक कंपटीशन की जो फीलिंग है वो आ जाती है कि हाँ माहौल चल क्या रहा है। कई बार आपस में ही किसी ने क्वेश्चन पूछा है, आपको आंसर पता है, आपने फटाक देना उसे टाइप कर दिया। ये जो है पार्टिसिपेशन, उसमें एक्टिव पार्टिसिपेशन, ये आपको वहाँ थोड़ा बढ़ेगा, ग्रुप बनता है, तो ये हेल्प करता है आपको आगे और फर्दर एंथुसियास्ट करने में, आपको थोड़ा उत्तेजित कर देता है कि हाँ हमें करना है, फोड़ना है, फोड़ लेंगे। और बेसिक आपको आइडिया होगा ही कि जो Forestry है इसमें एमपी में शायद अपने ही लोग हैं जो प्रॉपर वे में करवा रहे हैं। तो जो आपका ग्रुप है, सिलेक्शन वहीं से होना है, तो आपको ये पता है कि इस ग्रुप में आपकी पोजीशन क्या है, तो आपको ये समझ में आ रहा है कि आपकी सीट कहाँ पर है, आप सिलेक्ट हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, तो काफ़ी हद तक आपको एक बेसिक आइडिया आ जाता है। जैसे 2020 का जो है, मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि 111 जो पोस्ट है, अबाउट 100 जो सिलेक्शन होंगे वो आराम से अपने यहाँ से होंगे, क्योंकि जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी ज़्यादा है। मैंने आपसे वही बोला, सिलेक्शन point six six point three three इनसे अटकते हैं, तो ऐसी चीज़ें होती हैं यहाँ पर भाई। तो ये यहाँ पर आपको एक बेसिक जो लेवल है कंपटीशन का वो माहौल प्रोवाइड हो जाएगा। और अगर ऑफलाइन स्टार्ट हो जाता है बाई चांस, और अगर आप ऑफलाइन में आ जाते हैं फिर तो कहने का मतलब ही नहीं है, फिर तो आप एक्चुअल में कंपटीशन फील ही नहीं कर रहे हैं, आप सामने वाले के साथ फाइट कर रहे हैं कंपटीशन में। तो यहाँ तक तो ये मुद्दे रहे। लास्ट में अगर किसी को कोई इशू है, शंका समाधान है, तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे मैसेज छोड़ सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। लेकिन होता क्या है कि कॉल में कई बार आप कोई नाइट में 10 बजे बैठ रखा है तो भाई 10 बजे मैं रिप्लाई नहीं देता रहूँगा, या सामने वाला पर्सन है वो 6 बजे भाई घर जाता है, उसके भी बीवी बच्चे हैं, तो बैठा नहीं रहेगा, तो आप आराम से मैसेज छोड़ दो, चलता रहेगा।
ये टेलीग्राम ग्रुप है, ये मेन ग्रुप है जो आईएफएस वगैरह और अदर एग्जाम्स के लिए है, ये एमपी के लिए डेडिकेटेड है। इस लिंक पे क्लिक करोगे आप अपने इस ग्रुप को ज्वाइन कर लो, रेगुलर अपडेट होता रहता है। सेंटर जो ग्वालियर में आप वहाँ पर भी आ सकते हो, गूगल मैप पे Hornbill क्लासेस डालोगे सेंटर का वो पकड़ा देता है, ये है भाई पहुँच जाओ, तो वहाँ आ सकता है। हम लोग थोड़े निकम्मे टाइप के हैं तो स्टूडेंट के लिए जो टाइम है वो 11 बजे से रखते हैं। कितना? 11 ए एम से 5 पी एम तक। भाई यही टाइम है, क्योंकि 11 बजे से पहले कई बार हम लोग जागते भी नहीं हैं, नाइट का ओवरलोडिंग हो जाती है तो फिर नहीं हो पाता, चीज़ें गड़बड़ा जाती हैं। कई बार मॉर्निंग में काम ओवरलोडिंग होता है तो आपको, आप आ गए तो फिर बात करना मुश्किल हो जाता है। तो आप 11 ए एम से 5 ए एम का ये टाइम स्लॉट लीजिए, इसमें आप आ सकते हैं। अब आता है भाई मेरे बारे में, जिन्हें नहीं पता है उन्हें बता देता हूँ भाई मेरा ये नाम है, डकैत नहीं हूँ, गुर्जर हूँ लेकिन डकैत नहीं हूँ। एकेडमिक में मेरा Forestry से ही बैकग्राउंड है, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र अकोला से किया था मैंने। फिर मेरी पंतनगर से पी मास्टर है, पीएचडी मैंने छोड़ दी थी वहाँ से। बाद में मैंने बीच में देहरादून में एज ए एसोसिएट प्रोफेसर की पोस्ट पर मैंने कुछ काम किया था कुछ टाइम तक, वहाँ पर डॉल्फिन के नाम से है, डॉल्फिन पीजी कॉलेज उसमें। फिर मेरा सिविल का मेंस था तो मैंने वहाँ से निकाल दिया, प्राइवेट है तो कौन ज़्यादा वैल्यू देता है। फिर वैसे साथ वालों को पढ़ाते रहे, उसका कोई ज़्यादा मतलब नहीं है। फिर ये वही कुछ एग्ज़ाम है, जैसे Forestry में आईएफएस है, ट्वेल्व में दिया था, सेवनटीन में दिया था, इंटरव्यू से बाहर निकल गया। रिजल्ट क्या था, बॉटनी में पूर्व मार्क थे, जीएस इंग्लिश में कुछ ज़्यादा तोड़ नहीं पाया था, इनने भी लुटिया डुबाई है। तो मैं वही बोल रहा हूँ कि भाई मेरे जैसी खाली पीली में दो दो मार्क्स, चार चार मार्क्स है, पाँच पाँच मार्क्स से रुके हैं। तो एक बार सही से करो उसे प्रॉपरली। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आप ये मान के चलिए कि मरने मारने पे आप उतारू हुई, तभी वो चीज़ें निकलती हैं। मैं एक सिंपल एग्जांपल बताता हूँ। मान लीजिए बायोलॉजी है, आप माथा पच्ची करते रहिए। मैंने बंसल क्लासेस को डिटेल में पढ़ लिया पाँच दिन में, आप बायोलॉजी में मुझसे कंपटीशन नहीं कर सकते। तो आपके फील्ड में आप में से फिफ्टी परसेंट तो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के बैठे हैं, तो आप उनसे फिजिक्स केमिस्ट्री में किस बात से कंपटीशन कर लोगे? हाँ, उनकी बायो कम है तो इसका मतलब ये नहीं कि उनकी कमज़ोर ही रहेगी। उनके साथ में कोई प्रिपरेशन कर रहा है फ्रेंड सर्कल में जो बायो बैकग्राउंड का है, वो बता देता है क्या क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तो भाई उसकी बायो भी नहीं रही। आप अपने दिवा स्वप्न में बैठे रहो कि नहीं किसी को नहीं आता, किसी ने नहीं पढ़ा डिटेल में, इलेवन ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी पढ़ ली, बस मेरी बायो हो गई। भाई तुम्हारी बायो हो गई लेकिन एग्ज़ाम के लिए नहीं हुई, वो आदमी आपको क्रॉस करके निकल लेगा। तो ये छोटी छोटी चिल्लरपंती नहीं करनी है आपको, प्रॉपर वे में जितना आप डीप में जा सकते हैं, जितना बेहतर कर सकते हैं उसे कर लीजिए। आप एक अनदर एग्जांपल ले सकते हैं, पॉलिटी से क्वेश्चन आते हैं दो तीन, आप लक्ष्मीकांत लेके पूरी पढ़ डालते हैं। मॉडर्न इंडिया से दो तीन क्वेश्चन आते हैं, आप स्पेक्ट्रम की साढ़े पाँच सौ पेज की बुक को बिल्कुल रट्टा दे मारते हैं। तो साढ़े पाँच सौ पेज दो तीन क्वेश्चन के लिए। तो अगर ऐसा बोले कि Forestry में आप, आपको साढ़े आठ सौ पेज, वो तो ऑब्जेक्टिव है, साढ़े पाँच सौ पेज अगर मैं आपको चार सौ चालीस क्वेश्चन के लिए दे रहा हूँ तो ये तो भाई बहुत कम है। इतना तो, तो तुम दो तीन क्वेश्चन के लिए रट्टा मार डालते हो, वो भी लाइन टू लाइन। तो ये तो बहुत कम पेज है भाई, आपको तो कम से कम Forestry हज़ार पेज की होनी चाहिए। लेकिन चलो तब भी सोच लेते हैं नहीं हो पाएगा, स्टेट में कई बार स्टूडेंट नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए इसे कुछ हद तक कम कर देते हैं। तो कम से कम इसमें ये नहीं होना चाहिए कि इतना नहीं पढ़ पाएंगे। ये तो ऐसे पेज फिगर है जहाँ पर खून खराबा हो जाए, छोड़ना नहीं है उसमें। बकायदा भाई सिविल मेंस है, पंद्रह सोलह सत्रह दिया, बीस का बस टाइम पास दिया था, मैंने पहले बताया भी होगा कई बार के वैसे ही मुँह उठा के चले जाओ, बस एक लेवल होती है प्रिपरेशन की जो निकल जाता है। सिविल ये भी दे चुका हूँ मैं, Forestry में है सत्रह, फॉरेस्ट जो है ये एटीन वाला मैंने दिया था, विजन बैकग्राउंड पर मेरा चला गया था। विजन पे मैं कई बार बोल चुका हूँ भाई, माथा पच्ची बहुत कर रखी है आप लोगों ने। विजन जो है मेरा जो परसेप्शन है वो है जो अपना देवी अहिल्याबाई मेडिकल कॉलेज है उसमें जो ऑप्थेल्मोलॉजी आँख वाला जो डिपार्टमेंट है उसका जो एचओडी है उन्होंने जो बोला मेरा परसेप्शन उस बेस पे है। मेरा नंबर था 5.5 और फाइव, फाइव पॉइंट टू फाइव और 5.75। तो उन्होंने हालांकि ये बोल दिया था कि हो जाएगा, लेकिन ये बोला था कि भाई कुछ ट्रीटमेंट लेके आओ। उन्हीं ने बताया था कि फोर की जो डिजिट है उससे ऊपर आओगे आप परेशान होगे। हालांकि उन्होंने बोला था कि मैं इस बार करवा दूंगा लेकिन अगली बार ट्रीटमेंट करके आना, लेकिन मुझे डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था। उत्तराखंड है वहाँ पर तो सीधा सीधा नोटिस में लिख रखा है कि वहाँ माइनस फोर जो है वो लिमिट है, माइनस या प्लस फोर वो लिमिट है। यहाँ पर इन्होंने बोला था, वहाँ वो मुझे अभी रिसेंटली वो मिला जो एक I F S थे तो उनकी जो मेडिकल हो रहा था तो उसमें उन्होंने बता दिया था, उनने शायद उत्तराखंड का भी मेडिकल दिया था तो वो उत्तराखंड वाला दिया था उन्होंने। तो आप ये मान के चलिए माइनस फोर माइनस या प्लस फोर जो होता है ये आपकी आई के लिए है। अब आप मुझसे ये मत पूछिए कि आपके पैर में नेक नौकनी है, कलर ब्लाइंडनेस है। भाई देखो मेरी जो समस्या है मैं उस पर ध्यान दूंगा। कलर ब्लाइंडनेस उत्तराखंड में परमिट नहीं है, मतलब कहीं नहीं परमिट है। बकाये की चीज़ें मुझे पता नहीं है क्योंकि कभी ध्यान नहीं दिया। जो भी आईएफएस या अदर सेलेक्टेड होते हैं तो मैं किसी को कॉल करके नहीं पूछता हूँ भाई कोई इशू था क्या, तुम्हारे पैर टूटे थे, कुछ दिक्कत थी क्या, ये चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं। जिसकी समस्या होती है वही ध्यान देता है, दूसरे ध्यान नहीं देते उस चीज़ पे। तो वो मुझे भी पता नहीं है, मेरे बस आँख की मेरी समस्या थी इसलिए मुझे ये पता है।
ये भाई मेरे पिछले रिजल्ट है। रिजल्ट तो बहुत ज़्यादा है, बट क्योंकि मैं फ़ोटो कलेक्ट किसी के करता नहीं हूँ, कोई मतलब रहता नहीं है। जैसे उत्तर यूपी है, यूपी में मुझे याद नहीं है, शायद 19 में इनका 20 का हुआ था, 19 का बैच था आईएफएस का, वो मैंने प्रोवाइड दिया था उन्हें। तो उसमें जो फर्स्ट रैंकर था और फिफ्थ या फोर्थ रैंकर थे वो अपने यहाँ से थे, बट उनकी किसी ने कंट्रोल किया नहीं, अकेले हो नहीं पाता है कि इनका डाटा रिकॉर्ड करो। तो यूपी है, बिहार है, उत्तराखंड है, हिमाचल है, इनके हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं है। राजस्थान में जो हुआ है, एक का तो रिकॉर्ड था, उसने मैसेज किया था, thank you बोला था, तो वो एसीएफ बना है, तो उसका बस केवल था कि हाँ भाई ये बना है, बकाया इनके किसी का पूछा भी नहीं कि भाई कोई कुछ बना है नहीं बना है, उनका कोई डाटा है नहीं। लास्ट क्लास में हम लोगों ने की एक्चुअली ये आईएफएस हुआ था, तो ये स्टेट जो है यूपी, बिहार, उत्तराखंड, ये आईएफएस वाले हैं, उसका क्लास लेके इनने काम चलाया है। ये गुजरात वाले हैं, इनका भी कोई सेपरेट क्लास नहीं हुआ था, इन्हें भी आईएफएस का बैच दे दिया था, उससे इन्हें देख करके काम चलाया, उसी के नोट्स दे दिए थे, तो उसमें इनके छः लोगों के थे। इनकी सीट तो पता नहीं है, शायद ये थर्टी टू थे, थर्टी टू या थर्टी वन थे टोटल, उसमें से सिक्स हैं, मतलब ठीक परफॉर्मेंस है थर्टी टू में। वो भी सीधे पंद्रह, शायद है पंद्रह बीस दिन के लिए इन्हें दिया गया था एवरेज, तो उसमें इन्हें पंद्रह बीस दिन में अच्छी परफॉर्मेंस कर दी। तो ये भाई इसका है, ये भाई आईएफएस का है। आईएफएस में टोटल ट्वेंटी वन है। ट्वेंटी में मतलब क्या है कि भाई वो एक जो है उसे हमें पता ही नहीं पड़ रहा था कि ये हुआ भी है नहीं हुआ है, क्योंकि नाम ओवरलैप हो जाते हैं, बाद में भाई का बता दिया कि भाई हो गया है मेरा, तो इसलिए ट्वेंटी की जगह ट्वेंटी वन लिख दिया यहाँ पर, आउट ऑफ वन ज़ीरो एट। ये ट्वेंटी वन वो हैं जिन्हें स्टडी मटेरियल या क्लास दिया गया है। अब किसी ने मान के चलो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखी थी, तो ऐसे इनको कंसीडर नहीं किया जाता। कोई पढ़ कहीं और रहा, बस कभी कभार थोड़ी हेल्प के लिए आ गया, किसी ने पूछ लिया कि भाई ये इशू है समझ में नहीं आ रहा, चैट सपोर्ट दे दिया किसी को, तो ऐसे लोगों को कंसीडर यहाँ नहीं किया गया है। तो इस टाइप से अगर उन्हें कंसीडर कर दिया जाए तो फिर टोटल इस टाइप के हैं जिन्हें केवल जस्ट बेसिक सपोर्ट दे दिया गया है, कभी चैट सपोर्ट दे दिया गया है, कोई कॉन्सेप्ट मिल गया, किसी से बोला कि भाई पंद्रह दिन बचे हैं, बीस दिन बचे हैं, क्या करें, तो उनसे बोल दिया भाई क्लास मत कर भाई, ये साढ़े सात आठ हज़ार पे करोगे, एक काम करो ये बीस पचास पेज पढ़ो, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कर लो, मतलब क्वेश्चन पहले से है, सॉल्यूशन है, इन्हें पढ़ लो, कुछ टेम्परेरी मटेरियल है जो क्रक्स है Forestry की उसे दे दिया भाई इसे पढ़ लो। तो इस टाइप से अठारह लोग हैं, इक्कीस लोग हैं रेगुलर वाले, टोटल रिकॉर्ड रिजल्ट है अपना थर्टी नाइन का। तो अपन इन्हें मैन कंसीडर करके चल सकते हैं। पिछले साल का आईएफएस का ये रिजल्ट है अपना, और जो फर्स्ट बैच था उसका ये रिजल्ट है। तो इसमें तीन हुए थे, फिर बारह है, इक्कीस है, इस बार का उम्मीद है कि ठीक ठाक जाएगा।
ये कुछ क्यूआर कोड हैं, इच्छा हो जाए तो जो ज्वाइन कर लेना। इसमें एक यूट्यूब की है और एक मेन चैनल है और एक आपका एमपी वाला Telegram Channel है उसका है। बेटर है आप रजिस्ट्रेशन टेलीग्राम के थ्रू ही करें, क्योंकि वहाँ पर जो चैट ग्रुप बनाए जाते हैं उनकी लिमिटेशन नहीं होती है। सेकंड थिंग, आपको जो भी मटेरियल दिया जाता है वो परमानेंट वहाँ पर पड़ा रहता है, तो आप कभी भी डाउनलोड कर सकते हो, मल्टीपल टाइम डाउनलोड कर सकते हो। ये एक अभी मटेरियल दिया था आप लोगों को, हो सकता है आप में से काफ़ी लोगों को मिल भी गया हो, एग्ज़ाम के बाद सेंटर के बाहर दे दिए गए थे, लेकिन क्योंकि सेंटर ज़्यादा थे, सभी पे हमारी कैपेसिटी नहीं थी डिस्ट्रीब्यूट करना, तो कुछ सेंटर बच गए थे। तो ये देख लेना। इसमें एक्चुअली हम लोग दिखाना चाहते थे आपको मटेरियल कि हम लोग मटेरियल कैसा प्रोवाइड करवाते हैं या करवाने वाले हैं। तो जैसे ये आता है इंटरनेशनल डेज ईयर वगैरह, अब ये पूछा नहीं गया तो इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं पढ़ोगे। हम लोग अगर केवल ऐसी लिस्ट लिख दें ना कि कौन सा कब होता है, तो ये लिस्ट इतने लोग पकड़ाते हैं आपको कि बोरियत हो जाती है, पढ़ने की इच्छा नहीं होती है। और अगर मैं ये लिख दूं कि ये वर्ल्ड वेटलैंड डे टू फरवरी है, वो इतने इतने एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो बस आपका जो क्वेश्चन को देखने का जो व्यू है वो फटाक से चेंज हो जाता है और अब आप रट्टा मार लोगे। पहले आपकी इच्छा नहीं होती, लेकिन अब आप रट्टा मार लोगे। तो ये गुंताड़े जो हैं वो इसीलिए बनाए गए हैं। जैसे one environment, world environment day, ये तो भाई इतनी बार पूछा गया है कि पूछो मत। तो इस टाइप से कुछ थ्योरी है और उसके फिर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो इस टाइप से हैं। जैसे ये बना दिया गया, ये एग्ज़ाम नाम है और यहाँ पर लिखा हुआ है, लास्ट में उसका सॉल्यूशन है। ये पीडीएफ जो है, इस ये छोटा सा जो फिंगर पॉइंट है, इसकी पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर लें। अभी भी अगर कोई ऐसा आपको क्वेश्चन हो जो छूट गया हो, मैंने डिस्कस ना किया हो, तो आप पूछ सकते हैं। एक क्वेश्चन ये भी है कि आपने 2020 का बैच ज्वाइन किया था, मतलब आप पहले से भाई हो, सब्सक्राइबर हो, आपकी जो क्लासेस हैं यूट्यूब पे हैं वो वहीं बनी रहेंगी, उन्हें हटाया नहीं जा रहा है। सिंपल वे में समझो, जब तक यूट्यूब जिंदा है आपकी क्लासेस वहाँ मिलती रहेंगी आपको, तो उसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। सेकंड थिंग, ये प्रीवियस वालों के लिए कि क्या उन्हें ये क्लास ज्वाइन करनी चाहिए? देखो भाई, मेरे हिसाब से कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि बैकग्राउंड के रनिंग कॉस्ट इतने ज़्यादा है। अगर आप ये बोलते हो कि सर मुझे हज़ार डेढ़ हज़ार एक्स्ट्रा ले लो, दे दो, तो भाई पॉसिबल नहीं हो पाता है, चीज़ें रन बहुत ज़्यादा हो जाती हैं।
तो वो देखा जाएगा कितना डिफरेंस पे करके अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो कर सकते हैं, या फिर कोई अगर क्रैश कोर्स टाइप का आपके लिए अलग से हो सके तो देखा जाएगा, वो बाद का फेज है, क्या किया जा सकता है। लेकिन मैं यही बोलूँगा ये शायद आपके लिए उतना सुटेबल नहीं होगा। सुटेबल का मतलब यहाँ सेवेंटी एट्टी परसेंट जो थिंग्स हैं वो पहले वाली ही हैं Forestry के रिस्पेक्ट में, एट्टी परसेंट वही है, तो आप क्यों वही चीज़ों पर रिपीटेड करके अपना टाइम खोटी करो। आप सीधे टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं, रिवीजन एंड रिवीजन और करिए उसे। जो ऐसे जिन एरिया से क्वेश्चन नहीं पूछे इसका मतलब ये नहीं है कि आप ना पढ़ें, आप उन्हें एक्सप्लोर करिए। स्टडी मटेरियल को आप बिल्कुल चाट चुके हैं, फिर भी आपको दिसंबर में देना है तो आप ऐसा कर सकते हैं कि जो बुक सजेस्ट की हैं उन्हें भी पढ़िए, हो सकता है कुछ आपको नया मिल जाए तो उन्हें भी रेफ़र करिए, अपने एरिया को और वास्ट करिए, ऑब्जेक्टिव जितना लगा सकते हैं उतना ऑब्जेक्टिव लगाइए। और ये जो बैच है इसमें एक इशू ऑफलाइन का ज़्यादा आया है, तो मैं उसी की बताना, मैं शायद बोल चुका हूँ आपको कि हम लोग देख रहे हैं दो तीन दिन में कंफर्म हो जाएगा कि ऑफलाइन की क्या पॉसिबिलिटी है। डिपेंड वही करता है कि ऑफलाइन में जो भी चार्जेस होंगे वो आप लोगों पे ही बांटने वाले हैं, तो उस हिसाब से शॉर्ट टर्म के लिए स्ट्रक्चर का क्या लोडिंग रहेगी, क्या कॉस्ट रहेगी, उस कितना पड़ सकता है, उस हिसाब से आपको बता दिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। नमस्कार।